DIAMOND TEST SERIES का PART TEST5 CHEMISTRY का मैं सॉल्व करने जा रहा हूँ। मैं नवीन जोशी आपके सामने टीम CHEMISTRY CLC SIKAR। तो बेसिकली इस क्वेश्चंस में अपन बात करें बिल्कुल एनसीईआरटी बेस्ड वन बाई वन एक एक क्वेश्चन को अपन सॉल्व करेंगे। जो भी आपकी गलती रही उस गलती को अच्छे से समझना, उस पर काम करना, ताकि 7 मई को ये गलती अपनी वापस नहीं होनी चाहिए। तो गलतियां जितनी भी है एग्जाम से पहले कर लेना, एग्जाम पे नहीं करना, ठीक है डियर। तो वन बाई वन एक एक क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन है, मैं आपको अपने क्वेश्चन बहुत अच्छे से पढ़ रखे हैं, समझ रखे हैं, क्या गलती है बस उन, उनको सॉल्व कर रहा हूँ। क्वेश्चन समझ में आ रखे हैं, फिर मैं एक बार क्वेश्चन को समझा दूंगा। जैसे क्वेश्चन बोला है कि आ, कोई सॉलिड है जो इन जनरल अपन सॉलिड स्टेट में ए और बी क्रिस्टलाइन टाइप के सॉलिड पढ़ते हैं, उस सॉलिड में ए जो है और बी जो है वो दो एटम्स प्रेजेंट है, जहां पर जो फॉर्मूला बनता है वो क्या बनना चाहिए, ए टू बी थ्री। इस फॉर्मूले को बनते हुए आपको ही बताना है कि किसमें कौन क्रिस्टलाइज होना चाहिए और कौन वॉइड के अंदर किस तरह से प्रेजेंट होना चाहिए। तो पहला मैं ऑप्शन, अब ये अपने को ऑप्शन से ही चेक करना पड़ेगा, जिस ऑप्शन में फॉर्मूला एडजस्ट हो जाएगा वो अपना आंसर है। ओके डियर, तो फर्स्ट ऑप्शन है जो लैटिस फॉर्म करेगा वो ए है, तो एस सी पी फॉर्म कर रहा है लैटिस। और एक सिंपल सी ट्रिक है जो एफसीसी और एचसीपी में रखी जाती है, क्या यदि एन एटम्स एफसीसी या एचसीपी फॉर्म करते हैं तो वहां टू एन टी एच भी होंगे और एन ही क्या होंगे, ओ एच भी होंगे। ओके डियर, तो इसी को काम में लेते हुए मैं काम कर रहा हूं। तो अभी एससीपी अपने किसको मानना है, एससीपी कौन है, एटम ए है, तो इसके टोटल छह एटम होंगे जो एससीपी में जाएंगे। आगे बोला जाए टीएचपी जो टेट्राहाइड्रोइड चतुष्फलकीय की रिक्तिका है, टीएचपी कितनी होती है टू एन, तो यहाँ पर इसका ट्वेल्व हो जाएगा, इसका टू टाइम्स, लेकिन उसका वन थर्ड हिस्सा ही होना चाहिए, तो वन थर्ड हिस्से को रख दिया। तो ए तो क्या आ जाएगा सिक्स और बी कितना आ जाएगा फोर। सिंप्लीफाई फॉर्म में लिखूं तो अपना आ जाएगा ए थ्री बी टू। तो अपने को तो चाहिए ए टू बी थ्री, जबकि अपना आया क्या है ए थ्री बी टू, तो इसका मतलब ये ऑप्शन तो नहीं हो सकता। दूसरा ऑप्शन ट्राई कर रहा हूं जहां बोल रहा है कि बी लैटिस फॉर्म करे एससीपी वाला, तो बी कितना हो जाएगा सिक्स, और जो ए है वो टी एच में होंगे उसके हाफ में, तो यहाँ पर ए जो है उसके हाफ टी एच और ट्वेल्व का हाफ कर देते हैं, तो इसके हाफ टी एच भी हो जाएंगे, सॉरी हाफ नहीं वन थर्ड, सॉरी, तो वन थर्ड टी एच को बोला गया है। तो ये कितना हो जाएगा, ए तो आ जाएगा फोर और बी कितना आ जाएगा सिक्स। सिंप्लीफाइड फॉर्म में करना, कन्वर्ट करना है तो ये कितना आ जाएगा ए टू बी थ्री जो अपने को चाहिए, और finally A two B three अपना मेन फॉर्मूला। इसका मतलब इस लैटिस का जो फॉर्मूला बनेगा ए टू बी थ्री वो सेकंड ऑप्शन से ही एडजस्ट हो सकता है, तो अपना एक सौ एक का आंसर क्या आ जाएगा सेकंड। चलो एक सौ दो को ट्राई करते हैं। ये फिर से एक सॉलिड स्टेट का क्वेश्चन है, बड़ा ही सिंपल है, उसी तरह का क्वेश्चन है, लेकिन थोड़ा सा चेंज करके फ्लेवर दिया है। इसमें बोला है कि जो बी है वो सीसीपी फॉर्म कर रहा है, तो बी के जो सीसीपी फॉर्म कर रहा है वो लिख लेते हैं। बोला ए जो है उसके हाफ ओएचवी में है, तो मैंने कहा था ना कि जितने सीसीपी या एससीपी या एफसीसी में जितने एटम्स होते हैं उतने तो होते हैं OHV, उसके डबल होते हैं THV। तो ए कहाँ जा रहा है, उसके OHV के हाफ पार्ट में, आधे हिस्से में जा रहा है। तो सीसीपी फॉर्म करने वाले एटम तो अपने को पता है कि चार होते हैं, उसके आधे हिस्से में कौन प्रेजेंट है, ए है। तो इसका मतलब कितने, चार में से दो में कौन प्रेजेंट होगा, ए प्रेजेंट होगा। जबकि जो ओ एटम है वो सारे टीएचवी में प्रेजेंट है, सभी चतुष्फलकीय रिक्तिकाओं में ओ प्रेजेंट है। तो ए के ओ के कितने आ जाएंगे, जितने एटम्स होते हैं उसका टू टाइम्स, तो कितने हो जाएंगे एट। फॉर्मूला क्या बन जाएगा, ए पे तो आ गया दो टोटल एटम्स एक यूनिट सेल में, बी पे आ जाएगा फोर और सी पे कितना आ जाएगा एट। तो फाइनली फॉर्मूला क्या बन जाएगा, ए बी टू और ओ फोर। सिंप्लीफाइड फॉर्म में लिखा है A B two O four. Formula कौन सा आ जाएगा अपना, थर्ड वाला। ओके डियर, नेक्स्ट 103 पे चलते हैं। यहाँ पर बोला गया है कि जो एटम ए है उसका रेडियस अपन ए मान रहे हैं, जो इन्होंने आर ए बोला है, और ये बोला जा रहा है कि ये क्रिस्टलाइज होता है, निविड़ संकुलित होता है, और बी जो है उसकी रेडियस पता नहीं क्या होगी यदि वो टीएचवी में उपस्थित है। तो सिंपल सा है, आपको रेडियस रेशो त्रिज्या अनुपात का क्वेश्चन आ गया, आर अपॉन are जो कि टीएचवी का पॉइंट टू टू फाइव होता है। तो जो रेडियस है जो क्रिस्टलाइज होता है उसका रेडियस, जो स्फेयर्स हैं, जो जो गोले हैं उनका त्रिज्या क्या दे रखा है, आर ए दे रखा है, और स्मॉल साइज का अपने कैलकुलेट करना है। तो ये आर ए हो जाएगा और ये पॉइंट टू टू फाइव। तो जो एटम है जो इसमें फिट होना चाहिए एकदम एग्जैक्टली, तो पॉइंट टू टू फाइव टाइम्स होना चाहिए उस एटम के साइज का या जो वो क्रिस्टलाइज हो रहा है उसके रेडियस का। तो इसमें आर ए का पॉइंट टू टू फाइव आंसर आ जाएगा सेकंड। उसके बाद चलते हैं थर्ड पे। थर्ड बोला यदि ए और बी जो है उनकी समन्वय संख्या coordination number X is to Y दे रखा है, तो उसमें नंबर ऑफ एटम का रेशियो क्या होगा। बड़ा एक कॉमन चीज है जो अपन नोट्स में भी लिखवाते हैं, आपने नोट्स में भी लिखे होंगे क्या, कि यदि कोई एटम एक्स ए एक्स और बी वाई है, मतलब उनका जो स्टोइकियोमेट्री रेशियो है एक्स इज टू वाई है, तो इसका जो सी एन का जो रेशियो आएगा ये फिक्स होता है, वो वाई इज टू एक्स आता है। हालांकि इस बात के बहुत सारे एग्जाम्पल भी है, सी एफ टू है, इसका आप चाहो तो चेक, ये वन इज टू टू के रेशियो है ना, इसका सी एन जो आएगा ultimately two is to one के रेशियो में, जस्ट रिवर्स। जैसे एन ए टू अपने कोर्स में इसकी चर्चा भी काफी जगहों पर हो रखी है, इसका टू इज टू वन के रेशियो में है, तो इसका जो सी एन का रेशियो आएगा वो वन इज टू टू आएगा। तो इसका मतलब जो एटम्स का रेशियो उनका इनवर्स सी एन का रेशियो, या फिर ये बोल दो जो सी एन का रेशियो उनका इनवर्स एटम का रेशियो। तो x इज टू वाई जो है वो एटम्स का रेशियो है, तो y इज टू एक्स क्या हो जाएगा सी एन। और अभी तो इन्होंने बोला ये सी एन है x इज टू वाई, तो एटम्स क्या हो जाएगा y is to x, just simple सी बात है। तो एटम्स का कितना हो जाएगा y इज टू एक्स, तो सेकंड आंसर 104 का। 105, फिर से इस सॉलिड का क्वेश्चन है, बड़े सिंपल से एक सेगमेंट के एक साथ क्वेश्चन, ताकि अपन अच्छे से दिमाग लगा के सोच पाए। एक कोई तत्व है काय केंद्रित कोष्ठिका, मतलब इंग्लिश में बोलो तो बॉडी सेंटर में क्रिस्टलाइज हो रहा है, और बोला है कि इसमें जो एज लेंथ है वो कितनी दे रखी है, point three five one nanometre, और डेंसिटी ये दे रखी है, तो उसका एटॉमिक मास क्या होगा। तो बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है, डेंसिटी जो अपन फॉर्मूला सीखते हैं, डी इक्वल्स टू जो अपन एक यूनिट सेल की डेंसिटी कैलकुलेट करते हैं वही कंप्लीट क्रिस्टल की भी होती है, उसका फॉर्मूला होता है Z M upon N A dot A cube. ये फॉर्मूला अपन काम में लेता है। अब इसमें सिखाने लायक क्या चीज़ है, देखो इस टाइप के क्वेश्चन में कैलकुलेशन तो आती है, आप कुछ भी कर लो कैलकुलेशन तो यहाँ पर आएगी, तो इसमें भी कैलकुलेशन तो नो डाउट है, लेकिन इसमें बच्चा ये गलती क्या करता है बच्चा बेसिकली जो यूनिट कन्वर्जन है वहां गलती होती है। तो मैं थोड़ा सा तुम्हें बताता हूँ यूनिट कन्वर्जन में क्या ध्यान रखना है। जैसे ये डेंसिटी ग्राम पर एम एल या ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब में जनरली मिलती है, तो यहाँ पर जो ए है, जो एज लेंथ है, वो आपको सेंटीमीटर में पुट करनी है ताकि उसका सेंटीमीटर क्यूब बन जाए, पहली गलती। और दूसरा जो डेंसिटी है उसकी जो वैल्यूज है वो इस तरह से पुट करो, या ऐसा बोल दो यूनिट जो कन्वर्जन है वो पहले से ध्यान रखो कि जैसे केजी पर मीटर क्यूब में मिलती है, कभी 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 केजी पर सेंटीमीटर क्यूब में मिलती है, तो पहले चेक कर लो कि जिसमें आपने मोलर मास पुट किया है उसी के अंदर डेंसिटी रख रहे हो ना। मोलर मास अपन ग्राम पर मोल में पुट करते हैं तो इसलिए वो ग्राम में है ना, ये गलती भी करते हैं बच्चे, तो डेंसिटी वैसे ग्राम में ही कोई दिक्कत, ये दो गलती होती है बेसिकली। तो point five three three gram per centimetre cube is equals to क्या आ जाएगा जेड, क्योंकि बीसीसी इसमें दो एटम्स प्रेजेंट होंगे, मॉलिक्यूलर वेट अपने कैलकुलेट करना है अपॉन एन ए सिक्स अप्रोक्स मान लेते हैं, टेन पावर ट्वेंटी थ्री आ जाएगा। और जो ए है इसमें एज लेंथ कितनी दे रखी है, ए दे रखी है zero point three five one nanometre. इसको मैंने कहा सेंटीमीटर में कन्वर्ट करो, पहले मीटर में कन्वर्ट कर लेते हैं, तो point three five one into ten power minus nine तो हो गया मीटर, इसमें कोई संशय नहीं होना चाहिए। अब इसको मीटर को हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देंगे, नैनोमीटर में नहीं कन्वर्ट हो जाएगा क्या, सॉरी सेंटीमीटर में कन्वर्ट नहीं हो जाएगा क्या, तो ये वैल्यू सेंटीमीटर में कितनी हो जाएगी, thirty five point one into ten to power minus nine centimetre. Okay dear, मैंने बस ये दो यहाँ हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दिया है ताकि पॉइंट थोड़ा शिफ्ट हो जाए। ओके डियर, तो ये वैल्यू यहाँ पुट करनी है अपने को, तो ये वैल्यू कितनी हो जाएगी thirty five point one multiply by ten power minus nine का होल क्या हो जाएगा क्यूब। बेसिकली इसको अपन को सॉल्व करना है और यहाँ से जो मोलर मास अपन कैलकुलेट करेंगे अप्रोक्स सेवन के आसपास आ जाता है, तो इसमें क्या हो जाएगा एक सौ पाँच में सेकंड नंबर। नेक्स्ट देखते हैं एक सौ छह नंबर के पास थोड़ी कैलकुलेशन रहेगी इस क्वेश्चन में। ओके डियर, नेक्स्ट एक सौ छह नंबर बोला गया कि एफसीसी जो है उसमें यदि एज लेंथ है वो अपने को बता दी जाए तो उसके एज लेंथ के टर्म में जो किनारे की लंबाई उस टर्म में रेडियस क्या होगी।
आप पिछले 10 साल के पेपरों में देख लो, ये जो रिलेशन बेस्ड क्वेश्चन सॉलिड में पूछे गए, यदि क्वेश्चन सॉलिड से आया है तो ज़्यादातर क्वेश्चन जो है ये इस रिलेशन बेस्ड पूछे जाते हैं या डिफेक्ट साइड से पूछे जाते हैं। तो ये थोड़ा एक सेगमेंट है जो हालांकि है बहुत हल्का और सॉफ्ट, लेकिन बच्चा क्या है कि भू-, मतलब भूल जाता है, याद नहीं करता, इतना सॉफ्ट होता है। तो ये सब चीज़ें भूलना नहीं, इसलिए इन क्वेश्चन को मैंने यहाँ आपके सामने रखा है। बड़ा सिंपल सा रिलेशन है, जब एफसीसी अपन पढ़ाते हैं हर किसी का अलग अलग रिलेशन आता है। तो एफसीसी में ए इज टू क्या आता है, टू रूट टू आर आता है। तो इसका मतलब आर जो है, रेडियस जो है स्फीयर्स की, वो क्या आ जाएगी ए बाई टू रूट टू। हालांकि बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है, लेकिन फिर भी मैंने ये रखा है क्योंकि जब आप भूल नहीं जाओ, जैसे एफसीसी में आ गया, बीसीसी में ए इज टू आर होता है, तो इसलिए इस तरह से आपको, और बीसीसी में four R by root three और एससीसी में होता है ए इज टू आर, तो ये थोड़े आपको याद होने चाहिए, ठीक है डियर। तो इसमें आंसर आ जाएगा थर्ड 106 में। फिर 107 करते हैं। देखो 107 वाला बड़ा अच्छा क्वेश्चन है, ये मेंस में अभी 2 साल पहले पूछा गया था और इस तरह क्वेश्चन अब संभावना है आपके भी है, बड़ा आसान क्वेश्चन है। लेकिन इस क्वेश्चन में एक बच्चे को कंसेप्ट नहीं पता रहता, वो थोड़ा सा उसको मतलब, अ, इस क्वेश्चन से नफरत करवाता है, मेरे ये मानना है। आपको ये पता होना चाहिए कि जब भी किसी सॉल्यूशन को जमाया जाए तो आइडियली, मतलब आदर्श रूप से एक्चुअली अपने को प्योर सॉल्वेंट ही मानना है जमता हुआ। आपको क्या मानना है, केवल प्योर सॉल्वेंट ही जमेगा, सॉल्यूट उसमें पार्टिसिपेट नहीं करेगा। अब ऐसा क्यों हुआ? ऐसा बेसिकली इसलिए हुआ कि जो सॉल्यूट पार्टिकल्स है यदि वो सॉल्वेंट के साथ जम जाएंगे तो उनकी एंट्रोपी कम नहीं हो जाएगी कि सॉलिडिफाई होते ही। तो एक्चुअली सॉल्यूट अपनी एंट्रोपी को कम नहीं होने देना चाहता, हर सिस्टम अपनी एंट्रोपी इंक्रीज करना चाहता है, और यदि डिक्रीज हो रही है तो अपनी रिटेन रखने में भी वो क्या रहेगा, स्पॉन्टेनियस रहेगा। तो बेसिकली जब भी किसी सॉल्यूशन को जमाया जाता है ना, तो सॉल्यूट पार्टिकल्स वहां से एस्केप हो जाते हैं जहां से सॉल्वेंट जम रहा होता है या जहां सॉल्यूशन जमना स्टार्ट हुआ है। तो जैसे जैसे एस्केप, एस्केप होके जाते कहाँ हैं, जहां लिक्विड सॉल्यूशन प्रेजेंट है बेसिकली। तो इसको मैं डायग्रामेटिक फॉर्म में बताऊं ताकि आपको एकदम क्लियर हो बात। जैसे एक सॉल्यूशन लिया अपन लोगों ने, इस सॉल्यूशन में ये जो हिस्सा है ये सॉल्यूट पार्टिकल्स है, आप ये मानो जो डॉट डॉट है ये सॉल्यूट पार्टिकल्स है। ये वाला हिस्सा जैसे ही जमने लगेगा ना तो ये दो सॉल्यूट पार्टिकल तुरंत यहाँ आ जाएंगे, फिर अगले वाला हिस्सा फिर जमने लगेगा तो वाले सॉल्यूट पार्टिकल फिर से यहाँ आ जाएंगे, और जमेगा कौन, प्योर सॉल्वेंट जमेगा। तो इससे होगा क्या बेसिकली, तो सॉल्यूट पार्टिकल्स हैं वो लिक्विड के अंदर रहेंगे, सॉलिड के अंदर नहीं होंगे, सॉलिड से रिमूव होते जाएंगे और इस लिक्विड के अंदर आते जाएंगे। अब इससे हुआ क्या, चेंज क्या है इससे, इससे क्या फायदा क्या नुकसान हुआ? बेसिकली सॉल्वेंट जमता जा रहा है और सॉल्यूट रिटेन रह रहा है, तो जो मोलालिटी होती है मोल्स ऑफ सॉल्यूट वो सेम है, मास ऑफ सॉल्वेंट वो कम होता जा रहा है सॉल्यूशन लिक्विड सॉल्यूशन से, तो एक्चुअली इससे मोलालिटी जो है मोललता वो बढ़ने लग जाएगी, और जैसे ही मोलालिटी बढ़ेगी तो हमने पता है कि डेल्टा टी एफ जो होता है वो एम के एफ या I am के एफ होता है। तो यदि मोलालिटी बढ़ेगी तो डेल्टा टी एफ भी बढ़ेगा, और डेल्टा टी एफ बढ़ेगा तो फ्रीजिंग पॉइंट जो है नया वाला वो डिक्रीज होगा। वो इसलिए डिक्रीज होगा क्योंकि डेल्टा टी एफ से ही अपन लोग कैलकुलेट करते हैं, तो डेल्टा टी एफ से कैसे करते हैं, T F dash equals to पहले जितना था माइनस डेल्टा टी एफ जो डिप्रेशन हुआ है।
यदि इसकी वैल्यू इंक्रीज होगी तो ऑब्वियस बात ये क्या होता जाएगा, वैल्यू नेगेटिव बढ़ेगा, मतलब अल्टीमेटली वैल्यू डिक्रीज होगा। तो बेसिकली होगा क्या, इस सॉल्यूशन का जो फ्रीजिंग पॉइंट है वो डिक्रीज होता जाएगा और ये तब तक डिक्रीज होता जाएगा जब तक जिस टेम्परेचर पे आपने रखा है इस सॉल्यूशन का टेम्परेचर जो है, इस सॉल्यूशन जिस टेम्परेचर आप जिस एनवायरनमेंट पे आपने रखा है उसका टेम्परेचर इसके फ्रीजिंग पॉइंट के इक्वल ना हो जाए, क्योंकि अपने को पता है कि यदि फ्रीजिंग पॉइंट और आउटर टेम्परेचर इक्वल हो जाए तो फिर जमने वाला प्रोसेस क्या होता है, रुक जाता है, बंद हो जाता है, क्योंकि वहां पर इक्विलिब्रिया आ जाता है। तो इसका मतलब मुझे इमेजिन करना पड़ेगा यदि माइनस टेन पे इसको रखा है तो जो नया फ्रीजिंग पॉइंट है वो माइनस का टेन डिग्री सेल्सियस मुझे मानना पड़ेगा, क्योंकि उसके बाद जमना ये बंद हो जाएगा। तो ये जो सेगमेंट में ये बोलता हूँ कि ये जो हिस्सा ये जैसे ही माइनस दस पे पहुंचेगा तो इसका फ्रीजिंग पॉइंट भी माइनस दस होगा, तभी बाहर का टेम्परेचर अंदर जो फ्रीजिंग पॉइंट है वो सेम हो गया, तो अब जमने वाला प्रोसेस खत्म। अब अपन देख लेते हैं कितनी बर्फ जो है वो सेपरेट आउट हो चुकी है, कितनी जम चुकी है। तो ओके डियर, तो मैं क्या बोलूंगा, इसमें डेल्टा टी एफ कितना आ जाएगा, वो आ जाएगा टेन आ जाएगा। मैं इसको सॉल्व करता हूँ, delta T F is to M K F, तो delta T F is to M molality. तो मोलालिटी में जब यहाँ मैं बात कर रहा हूँ तो यहाँ जो हिस्सा जो जमा हुआ नहीं है, सॉल्यूट तो एज it is पड़ा 62 ग्राम का 62 ग्राम, तो मोल्स ऑफ सॉल्यूट आते हैं अपॉन मोल्स ऑफ सॉल्यूट में क्या होता है, given mass upon molar mass, वो वन मोल एथाइलिन का एज it is पड़ा है, इथाइलिन ग्लाइकोल का, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, बस चेंज कहाँ हुआ है, जो ये सॉल्यूट सॉरी सॉल्वेंट जो उसका कुछ एम मास जो है वो लिक्विड में भी प्रेजेंट है, और मैं मान रहा हूँ ग्राम में प्रेजेंट है, तो डिवाइड में मैं क्या करूंगा थाउजेंड इसको केजी में कन्वर्ट करने के लिए, तो मास ऑफ सॉल्वेंट ये मोलरिटी हो गया, multiply by K F one point eight six. Okay dear, ये इससे कैंसिल हो जाना है, थाउजेंड ऊपर जाएगा और एम इस साइड ट्रांसफर होगा, तो एक्चुअली एम की जो वैल्यू है वो 186 आ जाएगी। बड़ी सिंपल सी कैलकुलेशन है और कैलकुलेशन में अपना टाइम नहीं खराब करूंगा, सिंपल सी बात है, कंसेप्चुअल चीजें बताऊंगा ताकि कंसेप्चुअल, और यदि कुछ कैलकुलेशन में भी कंसेप्ट है तो मैं आपके सामने रखूंगा। ओके डियर, तो एम कितना आ गया, ये वो मास है जो लिक्विड फॉर्म में अभी भी प्रेजेंट है, लेकिन अपने पूछा है कितनी आइस फॉर्म में सेपरेट आउट हो जाएगा, तो टोटल 250 मास था, उसमें से सब्ट्रैक्ट कर दिया 186 को, तो कितना आ जाएगा 64 ग्राम, 64 ग्राम आइस बन जाएगी बेसिकली। तो इसका आंसर क्या आ जाएगा, फर्स्ट, 107 का आ जाएगा फर्स्ट। नेक्स्ट मैं चलता हूँ नेक्स्ट क्वेश्चन पे, 108 पे। 108 फिर से सॉल्यूशन का है, बड़ा ही सिंपल क्वेश्चन है। बोला क्या गया है, एक बार आपको के बी कैलकुलेट करना है, आपको एक बार के एफ कैलकुलेट करना है, दोनों को रिलेट करना है। तो बेसिकली बड़ा सिंपल सी चर्चा है, delta T F is equals to M K F होता है और delta T B is equals to M K B होता है। मैं पहला फॉर्मूला अप्लाई कर रहा हूँ, पहले क्या बोला है, वन मोलर का फ्रीजिंग बॉइलिंग पॉइंट दे रखा, पहले मैं बॉइलिंग पॉइंट वाले अप्लाई करता हूँ। तो इसने बोला है कि बॉइलिंग पॉइंट में जो एलिवेशन बढ़ोतरी दो केल्विन की हुई है, मोलरिटी एक दे रखा है, तो यहाँ से केबी की वैल्यू आ जाएगी। तो बेसिकली केबी कितना आ गया, टू आ गया। और इसी तरह से मैं केएफ के लिए काम करता हूँ, तो फ्रीजिंग पॉइंट जो है उसमें भी दो की कमी हुई है, तो यहाँ पर भी टू आ जाएगी, लेकिन वो टू मोलल के अंदर हुआ है और यहाँ पर आ जाएगा केएफ। तो केएफ बेसिकली क्या आ जाएगा, सॉरी केएफ बेसिकली क्या आ जाएगा, वन। तो अब मैं बोलूँ जो केबी है वो बेसिकली हो क्या गया, टू टाइम्स ऑफ के एफ नहीं आ जाएगा क्या, तो इसमें आंसर क्या आ जाएगा, K B is two times of K F, that is first. तो 108 पे कौन सा आ जाएगा, फर्स्ट आंसर। 109 पे चलते हैं। बोला जा रहा है कि ए और बी जो है वो वॉलेटाइल, ये फिर से एक सॉल्यूशन का बड़ा सिंपल क्वेश्चन है। हालांकि इस तरह के क्वेश्चन आप पिछले साल में मेंस में बात करूं और अपने NEET में बात करूं तो मेंस में कम से कम पूछा चुका है 3-4 बार, कम से कम बता रहा हूँ। ये दोनों वॉलेटाइल वाले बड़ा आसान क्वेश्चन बनता है। और मेंस में एक्चुअली मैंने माना अटेम्प्ट बहुत ज़्यादा होते हैं, तो उस टाइप के क्वेश्चन आप प्रैक्टिस करो तो यहाँ पे फायदा मिलेगा, सीधी सी बात है। उसी फ्लेवर के हम आप NEET में बात करो, NEET में कम से कम इस तरह के जो क्वेश्चन है पिछले 10 सालों में 2-3 बार बन चुके हैं, तो बड़े आसान से क्वेश्चन होते हैं। इसमें क्या है, पी नोट ए दे रखा है, पी नोट बी दे रखा है, तो पी एस जो है आपको पता होगा फॉर्मूला लिखा जाता है राउल्ट में पी नोट एक्स से, जब दोनों वोलेटाइल है, P naught B X B. Okay dear, अब मुझे क्या करना है, पी एस, सबसे पहले पी एस पूछा गया है और बोला है मोल फ्रैक्शन जो है पॉइंट फाइव है, तो इसके पॉइंट फाइव तो इसके पॉइंट फाइव आ जाएंगे, तो 400 hundred into one by two point five का मतलब और 600 hundred into one by two point five का मतलब, तो ये कितना आ जाएगा 500। तो पी एस कितना आ गया सॉल्यूशन का 500 आ। अब पूछा है कि जो वाष्प अवस्था में वेपर फेज में उनके मोल फ्रैक्शन क्या है, इसको अपन डिनोट करते हैं वाई ए से, जो क्या होता है यदि P naught A X A upon P S, तो पी नोट ए कितना है 400, एक्स ए कितना है वन बाई टू, पी एस कितना है 500, इससे कट जाना है 10 आ जाएगा पॉइंट चार। यदि मोल फ्रैक्शन वेपर में ए के पॉइंट फोर है तो बी के पॉइंट सिक्स हो जाएंगे, टोटल वन होता है, आंसर क्या आ गया फोर्थ, तो 109 का आंसर आ गया फोर्थ। अब चलते हैं 110 में। 110 भी सॉल्यूशन का बड़ा आसान सा क्वेश्चन है और इस क्वेश्चन वांट ऑफ फैक्टर को अपने अच्छे से काम में लेना है, अदरवाइज ये क्वेश्चन अपन गलती यहीं कर बैठते हैं, जल्दी जल्दी वांट ऑफ फैक्टर को भूल जाते हैं और उसकी वजह से अपने को भुगतान करना पड़ता है क्वेश्चन के माइनस मार्किंग के साथ। तो यहाँ पर बोला के टू एस ओ फोर, तो देखते इसका आई लिख दो कितना, तीन आयन देगा तो आई कितनी वैल्यू आ जाएगी इसके लिए, आई की वैल्यू होगी थ्री। और आप जब फॉर्मूला लगा रहे हो तो ये पूछा क्या जा रहा है, इसमें एक विलायक है जिसमें मोलल अवनमन स्थिरांक दे रखा है, तो विलायक के लिए हिमांक में गिरावट बोले तो डेल्टा टी एफ क्या आएगा, I am के एफ, तो I three आ जाना है। मोलालिटी कितनी दे रखी है जीरो पॉइंट जीरो थ्री और के का वैल्यू कितना दे रखा है फोर, तो ये हो जाएगा nine point zero nine into four point three six, तो पॉइंट थ्री सिक्स कैल्विन की गिरावट फर्स्ट आंसर आ जाएगा। ओके डियर, तो 110 में फर्स्ट। नेक्स्ट चलते हैं, बड़े आसान से क्वेश्चन है भाई जी, फिर से बार बार इसी अच्छे जो क्वेश्चन है जो हर बार पेपर में पूछे जा रहे हैं उनकी प्रैक्टिस कर रहे हैं। फिर 111 के ए का 20% है, उसकी आपको बतानी है मोलालिटी क्या है। बड़ा सिंपल क्वेश्चन है, जब भी आपको मोलालिटी पे काम करना है किसी भी, तो सबसे पहले जो गिवन डेटा है उससे मोलालिटी मोललता के लिए जो चाहिए वो निकालो, मेरा ये तरीका है काम करने का। तो गिवन डेटा से आपको डेटा निकालना है तो पहले इसको लिखो गिवन डेटा क्या है। 20% का मतलब 20 ग्राम सॉल्यूट होगा किसमें, 100 ग्राम सॉल्यूशन के अंदर। ये जो विलेय है 20 ग्राम वो किसके अंदर प्रेजेंट है, 100 ग्राम विलयन में उपस्थित है। तो इसका मतलब जो सॉल्वेंट है वो 80 ग्राम सॉल्वेंट नहीं आ जाएगा क्या, 80 ग्राम क्या आ जाएगा सॉल्वेंट, बोले तो विलायक। बस ये लिखते ही तुम्हारे पास सारा डेटा आ गया और सारा डेटा आएगा तुम्हारे पास आंसर आ गया। कैसे? मोल्स ऑफ, आपको मोलरिटी में क्या चाहिए, मोल्स ऑफ सॉल्यूट, तो 20 बटा इसका मॉलिक्यूलर वेट 166 दे रखा है, तो मोल्स आ गए सॉल्यूट के। दूसरा चाहिए सॉल्वेंट का मास केजी में, तो सॉल्वेंट का मास एम मान लेते हैं, जो 80 है अपॉन 1000, क्योंकि केजी में कन्वर्ट करना है तो 8 बाई हंड्रेड बोल दो या 4 बाई फिफ्टी, जो भी इसको इस टर्म में रख रहा हूँ। तो मोलालिटी बेसिकली क्या आ जाएगी, मोल्स ऑफ सॉल्यूट 20 अपॉन 166 और उसके बाद में 8 बाई हंड्रेड। बस ये कैलकुलेशन आपको करनी है, इससे आंसर अपना फर्स्ट आ जाएगा 1.151। चलो नेक्स्ट बात करते हैं 112 पे। कैलकुलेशन आप करें बेटा प्लीज, है ना, और कुछ ट्रिकी कैलकुलेशन वो आपके सामने पॉइंट रखूंगा मैं, एक दो बार ऐसी चर्चा भी आएगी। चलो नेक्स्ट है कि यूरिया का एक तनु विलयन, एक्चुअली जो कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज वो डाइल्यूट इसलिए लिख दिया जाता है ताकि आप मोल्स ऑफ सॉल्यूट जो है विलेय के मोल जो है विलायक के सामने नेग्लेक्ट कर सको, इसलिए चर्चा रखी जाती है आपके सामने। तो बड़ी सिंपल सी चर्चा है, या जो सॉल्यूट है उसके मोल नेग्लेक्ट हो जाएंगे, फिर भी देख लेते हैं। सॉल्यूट के मोल्स में बीस लिखा करता हूँ, मेरी आदत ये है, point six zero divide by sixty that is zero point zero one mole इसके आगे, और मोल्स ऑफ सॉल्वेंट जो कि वाटर कर रहा है 360 अपॉन कितना हो जाएगा 18, तो यहाँ से आ जाएगा 20 मोल। ओके डियर, तो बोला जा रहा है कि इसमें शुद्ध पानी मिलाएगा तो इसका वाष्प दाब इतना हो जाता है। तो बड़ा सिंपल सा है कि कितना लोवरिंग कितना कमी है वो पूछा गया है ना। मैं पूरा क्वेश्चन नहीं पढ़ रहा क्योंकि आपने जब पेपर दिया तो क्वेश्चन पढ़ा है, बस क्वेश्चन को मैं समझा रहा हूं और आपके सामने सॉल्व कर रहा हूं। तो अपने पास जो बी है, जो यूरिया है, इसको यूरिया का बोलूंगा मैं, और दूसरा ए मैंने इसको रखा है वाटर को, और पूछा है कि शुद्ध जल का वाष्प दाब इतना हो तो वाष्प दाब में अवनमन कमी कितनी हुई। तो देखो लोवरिंग, लोवरिंग बोले तो कमी, लोवरिंग इन वेपर प्रेशर, बड़ा ही सिंपल सा तरीका है, P naught A X B, ये ध्यान रखना ये लोवरिंग होती है। हाँ, पी एस क्या होता है, पी एस अपन ने राउल्ट के लो में पढ़ा था, P naught A X A, X A क्या है, वोलेटाइल के मोल फ्रैक्शन है, और सीधी सी चर्चा है कि यहां पर मैंने नॉन वोलेटाइल के मोल फ्रैक्शन रखे हैं, यूरिया के रखे हैं, तो ये बताता है फाइनल प्रेशर को, जबकि एक्स बी से मल्टीप्लाई करते हो तो बताता है कितनी कमी आई है। मतलब पी नोट में यदि एक्स से मल्टीप्लाई कर दिया, एक्स से बोले तो वोलेटाइल के मोल फ्रैक्शन मल्टीप्लाई कर दिए, तो जो नया सॉल्यूशन का वेपर प्रेशर आएगा वो बता देगा, और यदि उसी के अंदर एक्स भी मल्टीप्लाई कर देते हो तो उसमें जो कमी आई है वो बता देता है, और यदि उसमें भी पी नोट एक्स भी मल्टीप्लाई करके वापस पी नोट एक डिवाइड लगा रहे हो तो वापस एक्स भी बच जाएगा, जिसको आर एल वी पी बोलते हैं। ओके डियर, बड़ा सिंपल सा कंसेप्ट है, एनसीईआरटी में लिखा हुआ है स्पष्ट शब्दों में, इसको सॉल्व किया है। और इसके अलावा ये बड़ी कॉमन चीजें आपको पता होनी चाहिए, लोवरिंग, रिलेटिव लोवरिंग और नया वेपर प्रेशर, ये तीन बातें थोड़ी आइडिया में होनी चाहिए। तो ये पी नोट कितना है अपने पास, पी नोट हो जाएगा 35 और एक्स भी नॉन वोलेटाइल के मोल फ्रैक्शन है तो 0.01 और इसको नेग्लेक्ट कर देते हैं 20 के सामने, कोई दिक्कत नहीं है, चल जाएगा काम। तो 35 का आधा अपना लगभग हो जाएगा सत्रह, साढ़े सत्रह हो जाएगा, और साढ़े सत्रह को पॉइंट जीरो वन से और एक नीचे वाला डिवाइड भी आ जाएगा, पॉइंट जीरो जीरो आ जाएगा, पॉइंट जीरो वन, हाँ ठीक है, तो इसमें आ जाएगा सेकंड, एक सौ बारह आ जाएगा फाइनली सेकंड। नेक्स्ट एक सौ तेरह, वॉन्ट ऑफ गुणांक है। अब देखो सिंपल सी बात है, वॉन्ट ऑफ फैक्टर जो है वो is equals to one हो जाता है जिसमें ना एसोसिएशन है ना डिसोसिएशन है। ग्रेटर देन वन हो जाता है जहां डिसोसिएशन वियोजन हो रहा है, और लेस देन वन हो जाता है जहां एसोसिएशन जुड़ता है। तो चेक कर लेते हैं, वियोजन की स्थिति में एक से कम गलत बात, संगुणन की स्थिति में एक से अधिक गलत बात, हमेशा एक रहता है, कोई जरूरी नहीं है, संगुणन एक से कम, ये बस सही बात, बात खत्म। आपके सामने सारे फैक्टर लिख दिए हैं। एक सौ चौदह क्वेश्चन पे आते हैं। समुद्र जल में संक्षारण की दर, जो कोरोजन है वो सॉल्टी वाटर में थोड़ा सा ज्यादा होता है। एक्चुअली कोरोजन अल्टीमेटली जो रिएक्शन होती है इसमें एक रेडॉक्स रिएक्शन है और एक रेडॉक्स रिएक्शन जो डायरेक्ट हो जाती है, इसमें फ्लो ऑफ आयंस होता है उस रेडॉक्स रिएक्शन में, जहां पर आयरन ऑक्सीडाइज होता है और ऑक्सीजन जो होती है वो रिड्यूस होती है, O2 जो एयर वाली है। ओके डियर, लेकिन ये जो रेडॉक्स रिएक्शन है ये उतनी ही फास्ट होगी जितना उस लिक्विड की प्रेजेंस में। कहते हैं कि तीन चीजें चाहिए यदि आपको कोरोजन करवाना या होता है जब, एक आयरन जिसका कोरोजन होता है, एक ऑक्सीजन, और तीसरा मीडियम, जिस एक्वा मीडियम आप ये कोरोजन हो रहा है। बिना मीडियम यदि आपकी एयर नहीं, एयर में वेपर नहीं है या पानी नहीं है, तो उस वजह से उसकी प्रेजेंस में आप देख लेना कोरोजन नहीं हो पाएगा, एकदम ड्राई बिल्कुल O2 pure O2 है तो उसको मीडियम ही नहीं मिलेगा कोरोजन के लिए। और यदि पानी है और सॉल्टी है तो उससे फायदा बेनिफिट ये मिल जाता है कि उसमें आयंस का फ्लो जो है वो बड़ा अच्छे से होने लग जाता है और इस वजह से जो प्रोसेस था थोड़ा स्पीड बूस्टअप हो जाता है। ओके डियर, तो थोड़ा सा बढ़ जाता है एक्चुअली। ठीक है डियर, नेक्स्ट बात करते हैं वन वन फाइव के लिए। तो बोले इलेक्ट्रोड विभव का मान, मतलब इलेक्ट्रोड विभव जो है मानक इलेक्ट्रोड विभव के बराबर हो जाए, मतलब स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल के इक्वल हो जाना चाहिए। कौन? Electrode potential. नर्न्स्ट इक्वेशन में क्या लिखा जाता है? E cell is equals to E naught cell, ये हो जाना चाहिए, सामने वाले की डिमांड है। जबकि नर्न्स्ट इक्वेशन है zero point zero five nine one upon six लिख लेते हैं, नीचे वी एफ आ जाता है, लोग क्या आ जाता है, क्यू आ जाता है। तो भाई जी लोग क्यू जो है, अब इसको पूरे को जीरो करना है, ये जीरो हो नहीं सकता, कांस्टेंट वैल्यू वी एफ जीरो हो नहीं सकता, बचा कौन? लोग क्यू। लोग क्यू को तभी जीरो किया जा सकता है जब क्यू की वैल्यू क्या आ जाए, वन आ जाए। क्यू यदि वन हो जाएगा तो लोग वन जीरो होता है और इस पूरे को जीरो कर दे तो ये दोनों इक्वेट हो जाएंगे। और क्यू होता है क्या, कंसंट्रेशन का अपन डिवाइड रखते हैं इसमें, तो उसका वैल्यू वन हो जाना चाहिए। तो कंसंट्रेशन का जो डिवाइड है, अनुपात है, वो जैसे एक के बराबर होगा तो लोग वन जीरो, तो अल्टीमेट उस पूरी टर्म को जीरो कर देगा, तो ई नोट सेल जो है वो इस सेल के इक्वल हो जाएगा। ओके डियर, एक सौ सोलह, तो एक सौ पंद्रह में अपन देख लेते आंसर फर्स्ट चला गया। एक सौ सोलह में बात करते हैं। एक सौ सोलह बड़ा मतलब बड़ा कॉमन क्वेश्चन इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री का, और ये किस हिसाब से डिजाइन किया जाता है कि एक ही एलिमेंट की तीन या उससे ज्यादा ऑक्सीडेशन स्टेट मिलती है, इवन दो से भी बन जाता है काम, तो उसमें पॉसिबिलिटीज होती है आरपी लिखने की, वो पॉसिबिलिटीज अपने को जस्टिफाई करनी होती है। हर अलग अलग ऑक्सीडेशन से अलग अलग टाइप का आरपी डिफाइन हो सकता है। अलग मेनली तीन अलग अलग ऑक्सीडेशन स्टेट दिखानी चाहिए, एक तो जीरो इन्वॉल्व हो जाता है, कोई दो अलग कैटायनिक ऑक्सीडेशन स्टेट किसी भी मेटल की, तो ये काम होता है। तो इसको मैं करता हूँ लेटिमर डायग्राम से, अपना अपना तरीका है काम करने का। मैं इस तरीके से कर रहा हूँ, हो सकता है आप किसी और तरीके से कर रहे हो, पर ये ट्रिकी फॉर्म है, अच्छा रहे आप भी इसे ट्राई करो। सी you plus, इस पे करना क्या है आपको, रिड्यूसिंग जो आरपी के फॉर्म में लिखना है इसको, या ऐसा बोल दो इसको ऑक्सीडेशन स्टेट, ऑक्सीजन अवस्था के घटते हुए क्रम में आपको इसको लिखना है। तो सी you plus two जो है सी you plus में, इसका आरपी क्या लिखा हुआ देख लेते हैं। सी you plus two जो है C U plus two C U plus one है। अच्छा, इसका ई वोल्ट होगा, पूछा ही हुआ है, प्लस टू से प्लस वन का तो पूछा हुआ है, दे क्या रखा है, प्लस टू से सी यू का दे रखा है, प्लस टू से सी यू का दे रखा है, कितना दे रखा है भाई साहब, दे रखा है एक्स टू दे रखा है, ठीक है। और प्लस वन से जीरो का मतलब ये दे रखा है कितना आरपी, एक्स वन दे रखा है। तो इसका तरीका क्या होता है, E one V F one plus E two V F two is equals to E three V F three, मतलब इन दोनों का एडिशन विद वी एफ इस नेट के इक्वल आएगा। तो यहाँ पर वी एफ क्या होता है बेसिकली, जितना ऑक्सीडेशन स्टेट में चेंज, यहाँ पर एक का आ जाएगा, यहाँ पे भी वी एफ कितना आ जाएगा, एक आ जाएगा, और यहाँ पर वी एफ कितना आ जाएगा, दो, क्योंकि दो का चेंज है। तो मैं इस इक्वेशन को अप्लाई कर देता हूँ, जो अपना ई नोट लिखा है, सॉरी ये ई नोट जो लिखा है, ई नोट जो यहाँ लिखा है इंटू इसकी वी एफ वन प्लस यहाँ पर ई नोट एक्स दे रखा है, इसकी वी एफ वन इक्वल्स किसके होना चाहिए, उस एक्स टू के इक्वल जिसकी वी एफ क्या है टू। तो बेसिकली अपने को सोल्व ई नोट के लिए करना है, तो ई नोट क्या आ जाएगा two X two minus X one, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा <clears throat> फोर्थ। तो एक सोलह में फोर्थ चला जाएगा। एक सत्रह वो ए आर टाइप का क्वेश्चन, बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है। क्या बोला जा रहा है, ये भी इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री का ही है। एक सेल उपापचयी मतलब एक रेडॉक्स रिएक्शन अपने आप करता है एक सेल, और बिल्कुल सही बात है, एक अपना आप स्वतः स्पॉन्टेनियस जो रेडॉक्स रिएक्शन होती है उसी को अपन इलेक्ट्रिकल एनर्जी में एक्चुअली कन्वर्ट करते हैं, ठीक है। तो बोला जा रहा है, और यही अपन बात कर रहे हैं कि रेडॉक्स रिएक्शन जो अपना आप होती है, फिर सेकंड रीजन क्या दिया है, यदि जो Gibbs free energy negative release हुई तभी तो विद्युत बल जो धनात्मक मतलब प्रोड्यूस हुआ है। बिल्कुल सही बात है, इसको मैंने एक्सप्लेन किया था और वही रीजन मिल गया, मतलब एक्सप्लेन हो रही है बात। देखो कभी कभी क्या होता है कि अपन कंफ्यूज हो जाते हैं इसमें। तो मेरे मेरा तरीका क्या है, मैं पहला वो स्टेटमेंट पढ़ा और वो स्टेटमेंट मेरे तरीके से मैं एक्सप्लेन करने की कोशिश करता हूँ कि पहला स्टेटमेंट क्या है, एक दो तरीके से आपके दिमाग में आएगा ही आएगा, और उसमें से जो आपने एक्सप्लेन किया यदि वो रीजन में मिल जाता है भाई जी बात सही है, कोई कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। आगे बात समझो। ये एक तरीका क्या है, आप एक बार ए पे हाथ रखो फिर बी पे हाथ रखो, आप देखो कोई किसी तरह से लिंक है। हालांकि ये तरीका थोड़ा कम काम करता है, पहले वाला तरीका आप काम में लो, आप खुद एक्सप्लेन करने करो, पर पहले चेक कर लेना ए जो एसर्शन है वो सही तो है ना, वो गलत ही आप एक्सप्लेन करने में लगे पड़े हो तो फिर आप गलत हो जाओगे। चलो इसका तो आंसर दोनों सही और सही एक्सप्लेनेशन आ रहा है। फर्स्ट आ जाएगा एक सौ अठारह में पूछा जा रहा है केसीएल जो है लवण सेतु में किसमें काम में लिया जा सकता है। अच्छा, अब लवण सेतु में सॉल्ट ब्रिज में कभी-कभी अपन इलेक्ट्रोलाइट पर्टिकुलर काम में नहीं ले सकते हैं। इसकी मेन दिक्कत क्या आती है, जो इलेक्ट्रोलाइट आपने काम में लिया जो न्यूट्रलाइज करता है दोनों सॉल्यूशन को ताकि वो फ्लो करंट का चलता रहे, लेकिन दिक्कत कहाँ जाती है बेसिकली, दिक्कत वहाँ जाती है वो आयन जो न्यूट्रलाइज करने के लिए जा रहा है वो कहीं ना कहीं प्रेसिपिटेट फॉर्म कर ले उन सॉल्यूशन के साथ जिनको ये न्यूट्रलाइज कर रहा है, जिनको ये उदासीनीकृत कर रहा है, उनके साथ अवक्षेप बना लिया तो दिक्कत हो जाएगी ना यार। तो हम क्या करते हैं, एनोड और कैथोड पे ऐसी पॉसिबिलिटी नहीं रखेंगे या नहीं होगा ऐसा कि वो सॉल्ट जो है वो उनके साथ कहीं ना कहीं प्रेसिपिटेट इनसॉल्युबल सॉल्ट या अघुलनशील लवण बना ले। ठीक है, चेक कर लेते हैं। जैसे केसीएल तो सीएल क्लोराइड किसका अवक्षेप बनता है, क्लोराइड में एजीएनओ3 में इसका अवक्षेप बना ले, काम में नहीं ले सकते हैं। PbCl2 का अवक्षेप इसमें काम में ले सकते हैं। इसमें ना तो Cu का प्रेसिपिटेट बनता है ना Au के साथ प्रेसिपिटेट बनता है, तो बढ़िया है, कोई दिक्कत नहीं भाई जी, इसमें थर्ड आंसर आ जाएगा। एक सौ उन्नीस में बात करते हैं, ये बोला जा रहा है कौन सेल में डेल्टा जी ऋणात्मक होगा, मतलब सेल काम करेगा ई पॉजिटिव होगा, सीधी सी कहानी, डेल्टा जी ऋणात्मक मतलब ई क्या हो जाना चाहिए धनात्मक। अब जब भी इस टाइप का क्वेश्चन आए तो मैं तुम्हें फिर से ट्रिक बता रहा हूँ। देखो यार ये चीजें ट्रिक से बता रहा हूँ, तो ट्रिक से एक अच्छे बच्चे को मैंने बोला कि इस क्वेश्चन को वो बता रहे सर मैंने इस क्वेश्चन को ऐसे किया, ऑप्शन से किया या ट्रिक से किया, तो मैंने कहा कितनी देर लगी सर, तीन सेकंड या चार सेकंड में हो गया। तो भाई जी सीधी सी कहानी है, यदि तीन चार सेकंड में क्वेश्चन हो रहा है ना तो इसका मतलब जो बचा हुआ टाइम वो अगले अच्छे क्वेश्चन के लिए बचा रहा है, तो आप भी उसको इसका करना है। मैं ट्रिक से बता रहा हूँ, बड़ा सिंपल सा है। तो जो ई सेल है, जब भी कंसंट्रेशन सेल दे रखा हो, कंसंट्रेशन सेल दे रखा हो, कंसंट्रेशन सेल का मतलब सेम ही एनोड सेम ही कैथोड, तो इनोड सेल क्या हो जाता है, इनोड सेल जीरो होता है, एक तो ध्यान रखना। और जो मेटल है उसकी एनोड पे कंसंट्रेशन कम होनी चाहिए और कैथोड पे कंसंट्रेशन क्या होनी चाहिए, ज्यादा होनी चाहिए, तभी वो सेल काम करेगा। क्या जो मेटल है ये मेटल के लिए वैलिड है, मेटल जो प्लस एक्स ऑक्सीडेशन स्टेट में है उसी कंसंट्रेशन की बात करूँ तो एनोड पे कम और कैथोड पे क्या होनी चाहिए, ज्यादा होनी चाहिए, वो सेल काम करेगा। आगे बात समझ, तरीके से भी एक्सप्लेन कर सकते हैं कैसे। ये जिंक से ऑक्सीडाइज होकर जिंक प्लस टू बनेगा और एक जगह जिंक प्लस टू जो है वो इलेक्ट्रॉन लेके रिड्यूस होगा जिंक के अंदर। ये रिएक्शन एनोड पे होने वाली है, ये रिएक्शन कैथोड पे होने वाली है, तो ये जिंक प्लस टू कौन सा हो जाएगा, एनोड वाला, ये जिंक प्लस टू किसका हो जाएगा, कैथोड वाला। नेट रिएक्शन जो बनेगी वो जिंक प्लस टू जो कैथोड वाला है वो कन्वर्ट होगा जिंक प्लस टू एनोड वाले में। तो बेसिकली इसका जो क्यू बनेगा वो क्या बन जाएगा, जिंक प्लस टू की concentration at anode upon zinc plus two की कंसंट्रेशन एट कैथोड। तो ये इसका फाइनली क्यू बनेगा। और अपने को पता है कि क्यू जो है, ये जो ई सेल लिखते हैं वो इनोड सेल तो जीरो हो गया, zero point zero six upon V F, इसका दो दो इलेक्ट्रॉन दो इलेक्ट्रॉन अपॉन लॉग क्यू। अब ये नेगेटिव तभी पॉजिटिव हो सकता है जब क्यू की वैल्यू जो है एक से कम हो, क्योंकि लॉग एक से कम नेगेटिव वैल्यू देता है और नेगेटिव नेगेटिव पॉजिटिव, तो एक से कम है तो ये एक से कम तभी हो सकता है जब कैथोड ज्यादा हो एनोड कम हो, तो इससे पता चल गया। तो इसकी कंसंट्रेशन जो है सी टू की क्या होनी चाहिए, ज्यादा किससे, सी वन से, सी टू ज्यादा सी वन से, थर्ड आंसर। ओके डियर, मैंने आपके सामने प्रूव किया है, मैंने आपके सामने ट्रिक बताई है, दोनों से काम कर सकते हैं एज ए कंक्लूजन। एक सौ बीसवां इसको मैं ट्रिक से बता रहा हूँ, बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है। जब भी हाइड्रोजन दोनों जगह काम में लिया है और हाइड्रोजन गैस का जो प्रेशर है वन एटी में ध्यान रखना वन एटी होना चाहिए, अदरवाइज मेथड से काम करना पड़ेगा और उसे टाइम लगता है। ऐसे टाइम लगने वाले क्वेश्चन बहुत कम आ रहे हैं, बड़े सिंपल क्वेश्चन आ रहे हैं, क्योंकि 200 मिनट में 200 क्वेश्चन अप्रोच करने हैं तो आपको इस तरह के क्वेश्चन दिए जाएंगे ताकि आप इजीली अप्रोच कर पाए। ओके डियर, तो इसमें जब इसी का और हाइड्रोजन का एनोड हाइड्रोजन कैथोड ई सेल जो मैं लिखता हूँ, क्या तरीका है देख लेना भाई जी, zero point zero six P H at anode minus P H at cathode, इससे काम आपका हो जाएगा। ठीक है, तो ई सेल आपको कैलकुलेट करनी है zero point zero six P H at anode कितनी है भाई, पी एच ई एनोड वाला हिस्सा लेफ्ट वाला वन है, माइनस कैथोड कितनी है टू है, ई सेल नेगेटिव आ गया, ई सेल नेगेटिव आ जाने का मतलब सेल काम नहीं करेगा, प्रक्रमास होता है सेकंड। ओके डियर, चलो नेक्स्ट एक सौ इक्कीस में आते हैं। बोला जा रहा है कि अभिक्रिया जो है जिंक के दो इलेक्ट्रोड, एक में सांद्रता एम बाई फोर है और एक में सांद्रता एम बाई सिक्सटीन है। ठीक है, तो पूछा जा रहा है कि लवण में डुबाया जाता है तो ई में कितना चेंज आएगा। तो बड़ा सिंपल सा है, आप दो इक्वेशन लिखो, दोनों इक्वेशन सब्ट्रैक्ट करना, अपना काम हो जाएगा। क्या अब आप इसने सिर्फ चेंज का पूछा है ना, ये बोला है कि for spontaneous reaction EMF concentration considering या consisting two zinc electrodes, one dipping in M by four of zinc sulphate, another is M by four solution. ठीक है, तो इसमें अपन बात करें ईएमएफ का जो है वो क्या डिफरेंस आएगा, उसको अपन सोल्व करते हैं, क्या चेंज आएगा। तो बिल्कुल बड़ी सिंपल सी बात, आपको एक बार एम बाई फोर के लिए इक्वेशन लिखनी है और एक बार इक्वेशन लिखनी है एम बाई सिक्सटीन कंसेंट्रेशन मानते हुए, इतना ही काम करना है और इसको अपने को सॉल्व करना है। हालांकि आप चाहो तो अभी जो अपन एक जस्ट थोड़ी देर पहले क्वेश्चन किया तो उससे भी डील कर सकते हो, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। जो अपने कंसंट्रेशन सेल की तरह चर्चा की थी उसकी तरह की आप डील करो तब भी कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, क्योंकि उन्होंने सेल बोल ही दिया है, जहाँ एक में कंसंट्रेशन एम बाई फोर है दूसरे में एम बाई सिक्सटीन है, तो उससे कम हो जाएगा। अभी थोड़ी देर पहले अपन ने लिखा था E cell is equals to E naught cell minus zero point zero six upon क्या हो जाएगा, वी एफ दो आई गई थी उसमें, log zinc plus two at अपन उसमें एनोड अपॉन कैथोड नहीं आया था क्या, zinc plus two at cathode, बस वैल्यू पुट करनी है इसके अंदर, तो ये zero point zero six by two ऐसे रखने देते हैं और लॉग तो इसमें क्या आ जाएगा, जो इसकी कंसेंट्रेशन एम बाई सिक्सटीन और इसकी concentration M by four, spontaneous तभी हो पाएगा, अदरवाइज नहीं हो पाएगा। ठीक है, नीचे हायर वैल्यू ऊपर लोअर वैल्यू, तो जैसे ही ये अपन वैल्यू पुट करेंगे तो ये वन बाई फोर बन जाएगा, तो ये ultimately minus zero point zero three लिख देते हैं और लॉग क्या हो जाएगा वन बाई फोर, तो इसको माइनस को प्लस में करना लॉग फोर लिख देते हैं, तो जीरो पॉइंट जीरो थ्री लॉग क्या आ जाएगा फोर, और फोर लॉग फोर के लिए टू का स्क्वायर जो कि बाहर आ जाएगा, तो जीरो पॉइंट जीरो सिक्स और लॉग क्या हो जाएगा टू, लॉग टू की वैल्यू कितनी होती है पॉइंट थ्री, तो zero point zero six multiply by point three आ जाएगा, तो जीरो पॉइंट जीरो वन एट जो अप्रोक्स इसके आंसर है वो अपन टिक करेंगे। तो इस पर थर्ड वाला इसके अप्रोक्स आंसर है, तो थर्ड वाला बड़ा सिंपल सा है। इस क्वेश्चन का फॉर्मूला भी थोड़ी देर पहले लिखा था और वैल्यू भी इसके अंदर जस्ट अपन ने पुट कर दी। ठीक है डियर, 122 एक सेल है जिसकी दक्षता, सेल की एफिशिएंसी का हालांकि फॉर्मूला अपने कुछ काम में आता है, कुछ काम में मतलब एक दो जगह मतलब इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में ये काम में आ रखा है एक्चुअली। ठीक है, तो डेल्टा जी जो होता है वो कहीं ना कहीं रिलेट करता है डेल्टा एच और डेल्टा जी को efficiency, delta G upon delta H जो होता है, और इसको अपन एफिशिएंसी किससे रिप्रेजेंट करते हैं, नीटा से, तो ये नीटा के इक्वल हो जाएगा। ओके डियर, तो अब अपने क्या करना है, एफिशिएंसी कितनी देर की, point eight four is equals to delta G जो अपने को कैलकुलेट करना है। हालांकि डेल्टा जी की अपने को वैल्यू इसलिए कैलकुलेट करनी पड़ी ताकि अपन ई की वैल्यू कैलकुलेट कर पाए। ओके डियर, तो यहाँ पर ये क्या आ जाएगा, डेल्टा एच जो कि अपने को इसी यूनिट पर कन्वर्ट करना है, two eighty five into thousand ऐसा यूनिट पे कर लेगा और माइनस वैसे ही पड़ा रहने दिया। तो डेल्टा जी इज टू क्या आ जाएगा, point eight four multiply by minus वैसे रखता हूँ two eighty five multiply by thousand. और ये जो डेल्टा जी है बेसिकली वो माइनस एन एफ ई के इक्वल नहीं होता क्या, is equals to minus का एन, वैलेंसी फैक्टर जितना चेंज हुआ इलेक्ट्रॉन्स का, यहाँ से दो इलेक्ट्रॉन का चेंज तो एन ये आ गया, F fix constant nine six five double zero होता है, और ई जो अपने को कैलकुलेट करना है, और इसको जब अपन सोल्व करेंगे तो ये बेसिकली ई की वैल्यू अपने को दे देगा। अब सोल्व करते हैं तो वन पॉइंट टू फोर इसकी फाइनल वैल्यू आती है। ओके डियर, अब कैलकुलेशन इसमें थोड़ी रहेगी, इसमें और कोई भी ऑप्शन नहीं है एक्चुअली, कैलकुलेशन इसमें थोड़ी सी रहेगी। ओके डियर, चलो नेक्स्ट है वन ट्वेंटी टू। ठीक है डियर, तरीका समझ आ गया जो फॉर्मूला मैंने काम में लिया है एफिशिएंसी का, ये कहीं ना जो अपन बैटरीज पढ़ते हैं उनके पास ये फॉर्मूला दे रखा है एनसीईआरटी के अंदर। ठीक है, नेक्स्ट है वन ट्वेंटी थ्री, बोला जा रहा है कि आयरन जो प्लस टू में है वो तीन फेराडे आप उसको दिए जा रहे हो, तो तीन फेराडे पहले इसमें रिड्यूस होगा तो रिड्यूस हो गया एफ ही बनेगा, तो यहाँ से वैलेंस फैक्टर पता चल गया कितना आ जाएगा, टू आ जाएगा। तो आपको पता है फेराडे लॉ से Q by F is equals to mole into V F, तो इसमें Q कितना है, तीन फेराडे पास किया है, और मोल अपने को पता है कि गिवन मास या जितना मास उसका कन्वर्ट हुआ है अपॉन फिफ्टी सिक्स आ जाएगा, और वैलेंस फैक्टर कितना हो जाएगा दो, तो ये एफ से एफ कर जाना है, तो ये कितना आ जाएगा three by two times of fifty six, जो कि फिफ्टी सिक्स से थोड़ा ज़्यादा होगा, और लेकिन इतना ज़्यादा नहीं होगा, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा एट्टी फोर। इसको कैलकुलेट कर लेना, कोई दिक्कत नहीं है। नेक्स्ट है वन ट्वेंटी फोर, आपको करेक्ट सही कथन का चुनाव करना है, ऐसे गलती हो जाती कभी सही कभी गलत, तो थोड़ा ध्यान से पढ़ें ऐसे क्वेश्चंस को। तो बोला है कि विद्युत अपघटनीय सेल में ई सेल का मान सदैव धनात्मक होता है। E cell for electrolytic cell is always positive. Actually electrochemical cell होता है ना, उसमें ई सेल पॉजिटिव और इलेक्ट्रोलाइटिक सेल्स होता है विद्युत अपघटनीय उसमें नेगेटिव माना जाता है कि उसको आप बैटरी को एनर्जी या आप सप्लाई कर रहे हो बैटरी के थ्रू एनर्जी को। ओके डियर, नेक्स्ट है conductivity increase with in dilution, या हिंदी पढ़ो तनुकरण करने में विशिष्ट चालकता, मतलब बोले तो के जो है, कप्पा जो है, एक्चुअली कंडक्टेंस जो है जिसको अपन चालकत्व बोलते हैं वो तो इंक्रीज होता है, लेकिन जो कंडक्टिविटी है, जो विशिष्ट चालकत्व है वो डिक्रीज होता है। तो ये आंसर फिर ऑप्शन ये गलत हो गया, पहला भी गलत था। अब क्या है, तनुकरण मोलर चालकता लैम्बडा में बिल्कुल बढ़ता है, इसका ग्राफ भी देखते हैं अपन लोग। वीक इलेक्ट्रोलाइट में बड़ा एक्सपोनेंशियली टाइप का बढ़ता है और स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट में नॉर्मली स्ट्रेट लाइन में बढ़ता है, लेकिन दोनों ही बढ़ते हैं डाइल्यूशन करने पर, इसका ग्राफ भी है। ओके, तो थर्ड सही है। 124 में चलते हैं। नेक्स्ट है, ये कोई रिएक्शन दे रखी है, उस रिएक्शन का क्या दे रखा है, रेट। तो रेट क्या है, ten power minus four molar per second. जब जो कंसंट्रेशन है वो कितनी है, zero point zero one. Okay dear, अब क्या बोला जा रहा है, इसको टेबुलर फॉर्म में लिखता हूँ। कंसंट्रेशन कितनी रखी, ये कंसंट्रेशन लिख देते हैं जीरो पॉइंट जीरो वन किया तो रेट कितनी है, टेन पावर माइनस फोर। अब क्या किया, कंसंट्रेशन को डबल कर दिया, जीरो पॉइंट जीरो टू कर दिया, तो रेट कितने टाइम्स हुई, one point four into ten power minus four. इसका मतलब जैसे ही कंसंट्रेशन को आपने डबल किया तो रेट का एक्सप्रेशन अपन मान सकते हैं ना कि A to the power N. तो यदि ये एन जो है ये वो टू होता तो यदि कंसंट्रेशन डबल करते रेट टू टाइम्स हो जाती, यदि थ्री होता है इनका वैल्यू तो रेट को कंसंट्रेशन को डबल करते तो ये टू की पावर थ्री टाइम्स नहीं हो जाती। तो जितने पावर्स में चेंज आया है उसके अकॉर्डिंग आप देख सकते हो। जैसे इसको टू टाइम किया तो इसके टू टाइम करने पर टू की कितनी पावर में चेंज आया है, तो इसका रूट टू टाइम देख सकते हो, वन पॉइंट फोर वन फोर इसकी वैल्यू होती है रूट टू की। तो इसको डबल करने पर रूट टू टाइम्स चेंज आया, मतलब इसकी पावर क्या रही होगी, हाफ। हालांकि इसको अपन वैसे सोल्व कर सकते हैं एक तरीके से, लेकिन मेरे हिसाब से ट्रिकी फॉर्म है, इसी आसान फॉर्म है। ओके, आपको एनालिसिस करो, इसको डबल करने पर ये कितने टाइम्स टू की पावर में चेंज आया, तो टू की पावर हाफ टाइम्स में चेंज आया, तो यहाँ पर हाफ टाइम्स आना चाहिए जो रेट ऑफ रिएक्शन है। तो इस पर क्या आ जाएगा, फोर्थ। नेक्स्ट बात करते हैं वन ट्वेंटी फाइव। ये बोल दिया है कि जीरो ऑर्डर के लिए आपको सही स्टेटमेंट देना है। देखो जीरो ऑर्डर में खास बात क्या होती है, एक तो आपको फॉर्मूला पता होना चाहिए x is equals to K T, और एक मतलब ये x जो प्रोडक्ट बन जाता है, जैसे रिएक्टेंट जो प्रोडक्ट जाते हैं तो कितना प्रोडक्ट बन रहा है। दूसरा C T is equals to C naught minus X लिख दो या फिर के टी लिख सकते हैं, के टी, एक्स की वैल्यू के टी होती है। तो ये दो फॉर्मूले मेरे हिसाब से पता होना चाहिए, जीरो ऑर्डर में कभी दिक्कत नहीं आती। और तीसरा ज्यादा से ज्यादा ये पता होना चाहिए कि सेम टाइम इंटरवल में सेम अमाउंट डिकम्पोज होता है, समान समय अंतराल में समान मात्रा वियोजित होती है। तो पहला उत्पाद बनने की मात्रा सीधे समानुपाती, बिल्कुल बात है, एक्स जो है सीधा टी के समानुपाती है, सही बात है। दूसरा है अभिकारक की प्रारंभिक सांद्रता अधिकतम होने पर अर्ध आयु काल टी हाफ क्या होता है, इसका ए बाई टू पुट कर दे तो टी हाफ क्या आ जाता है, ये भी फॉर्मूला तुरंत इससे बन ही जाता है ए बाई टू के, तो इनिशियल कंसंट्रेशन के सीधा समानुपाती है, बात ये भी सही लग रहा है।
सॉरी, अब ये बोल रहा है 100 मिनट में 50% होता है तो 75% में 150 मिनट लगेगा। देखो 100 मिनट में टाइम कितना लगा, 50% हुआ डिकम्पोज, कोई दिक्कत नहीं है। अब 100 जितना है उसमें आगे फिर क्या किया, 100 में 50 टूट रहा है तो 50 और मिनट, ये टाइम है ना, 50 मिनट और लगाया जाए तो 50 मिनट और लगाया जाए तो 50 मिनट और लगाओगे तो उसका जितना आपने टाइम का आधा किया तो डिकम्पोजिशन भी आधा नहीं हो जाएगा क्या? क्योंकि समान टाइम इंटरवल में समान टूटता है तो आधे टाइम इंटरवल में आधा टूटेगा, सीधी सी बात है। तो आपने टाइम हाफ कर दिया तो टूटना भी हाफ हो जाएगा। तो टोटल टाइम कितना लगा, 150 लगा, और टोटल वियोजन कितना हो गया 75%, कितना डिकम्पोज हो गया 75 हो गया, तो 150 में 75 होगा, बात सही है। इससे ये ट्रिक से काम किया है मैंने, फॉर्मूला कोई नहीं लगा, ट्रिक पता है काम होगा आपका। तो इसमें फर्स्ट सेकंड थर्ड तीनों ही सही है। नेक्स्ट है 126 में बोला जा रहा है कि एक जीरो ऑर्डर है जिसका के अपने को दे दिया है, यदि इनिशियल कंसंट्रेशन ये है तो 15 सेकंड के बाद कंसंट्रेशन क्या होगी। फिर से बोल रहा हूँ, फॉर्मूला अपन ने सीख रखा है, वो तरीके से काम करेंगे। सी टी पूछा हुआ है, C naught minus K T, ये अपन अभी थोड़ी देर पहले चर्चा किया था। और सी नोट जो है इनिशियल जो है वो कितना दे दिया 0.5 माइनस के कितना दे रखा है 0.025, और टाइम कितना दे रखा है 15। ओके डियर, इसको सोल्व करें अप्रोक्स 0.125 आ जाएगा, देख लेना जो भी है। नेक्स्ट अपन बात करते हैं 128 के लिए। तो 128 में फिर से देखो वो वो कैलकुलेशन थी, मैं आपके कैलकुलेशन आपके से रखी है, ठीक है। नेक्स्ट है 128, जो फर्स्ट ऑर्डर की है उसका 90% पूरा 90 मिनट लग रहे हैं, तो 50% पूरा होने में कितना टाइम लगेगा। तो एक 90% के लिए इक्वेशन लिख देंगे फर्स्ट ऑर्डर की, और एक लिख देंगे अपन 50% के लिए, दोनों को डिवाइड कर देंगे, काम हो जाएगा अपना। कैसे, 90 के लिए क्या लिख देंगे, K T is equals to, वैसे मैं इक्वेशन क्या लिखता हूँ, K T is equals to L N C naught upon C T. C naught क्या इनिशियल कंसंट्रेशन और सी टी टी टाइम पर कंसंट्रेशन। तो के टी, अब इस इक्वेशन में अप्लाई करता हूँ टाइम पर्टिकुलर के लिए 90% के लिए, तो के टी कितना हो जाएगा 90 is equals to L N C naught में 100 मान लेता हूँ, और ये 90% डिकम्पोज होगा तो टी टाइम बाद 10 नहीं बच जाएगा क्या, एक इक्वेशन। और दूसरा अपने को टाइम पूछा जा रहा है इसको के टी रख देता हूँ एल एन। अब इसमें बोला 50%, तो 50% का मतलब क्या हो जाएगा, यदि इनिशियल 100 मानी जाए तो कितनी बच जाएगी, 50 खत्म तो 50 बच गई। अब इन दोनों को अपन डिवाइड कर दे रहे, बड़ा सिंपल सा तरीका है, किससे के कर जाना है, तो 90 upon T is equals to L N, अब डिवाइड में होता है 2.303 कन्वर्ट करें दोनों जगह कट जाएगा तो लॉग 10 बच जाएगा ऊपर और नीचे आ जाएगा लॉग 2।
अब लॉग टू होता है point three, log ten one, तो पॉइंट थ्री से इसको मल्टीप्लाई करो ट्वेंटी सेवन आ जाएगा, तो टी आ जाएगा ट्वेंटी सेवन मिनट में काम हो जाएगा। ओके डियर, चलो नेक्स्ट है वन ट्वेंटी नाइन। वन ट्वेंटी नाइन फिर से क्वेश्चन अपन ने समझ रखे हैं, डील कर रहे हैं अच्छे से। बोला जा रहा है कि प्रथम कोटि फर्स्ट ऑर्डर में टी हाफ जो है वो टेन मिनट है। हालांकि टी हाफ से ही समझ आ गया कि अपने को के की वैल्यू दे रखी है L N two by K, T half होता है तो उससे काम हो गया। अब बोला कि यदि टेन मोल यानी इनिशियल दे दिया स्टार्टिंग में टेन मोल पर लीटर, तो आफ्टर ट्वेंटी मिनट्स क्या हो जाएगा ना, रेट क्या होगा। रेट क्या होता है, रेट होता है के ए टू the power one. लेकिन आपको रेट कब पूछी है, ट्वेंटी मिनट के पश्चात पूछी है, तो यहाँ कंसंट्रेशन वो रखनी पड़ेगी ट्वेंटी मिनट के बाद वाली, इस पर कोई संशय नहीं है। और क्या टेन यदि टी हाफ है तो ट्वेंटी का मतलब दो टी हाफ निकल चुके हैं, तो जो कंसंट्रेशन आती है इसकी एक ट्रिक लिखवाई जाती है, सीटी जो होती है वो सी नोट अपॉन टू की पावर एन, जहां पर एन क्या है, number of T halves. Okay dear, तो यहाँ पर टी हाफ कितना है, दो निकल गया तो टू कर देते हैं, तो सी टी अब जो टी टाइम पर कंसंट्रेशन है ट्वेंटी वाली वो सी नोट इनिशियल कितनी थी टेन अपॉन कितना हो जाएगा फोर, टू पॉइंट फाइव। Okay dear, तो टू पॉइंट फाइव सी टी आ जाएगा, इसमें कोई संशय नहीं है, बड़ी सिंपल सी चर्चा है। तो अपन इसकी वैल्यू को पुट कर देते हैं, तो ये आ जाएगा के और कितना आ जाएगा टू पॉइंट फाइव। अब अपने को के चाहिए ना, तो के क्या होता है, टी आपसे आ जाएगा K is equals to L N two by T half, तो ये हो जाएगा L N two, L N two कितना है पॉइंट ये सिक्स नाइन थ्री हो जाएगा, divide by T half ten है, वैल्यू पुट कर देते हैं तो कितना हो जाएगा zero point zero six nine three, ये के की वैल्यू और मल्टीप्लाई किससे हो गया टू पॉइंट फाइव से, तो अल्टीमेटली अपने पास वैल्यू अच्छा इसी फॉर्म में दे रखा है आंसर, तो zero point six nine three into two point five, तो ये फाइनल अपना आंसर सेकंड आ जाएगा। देखो कभी कभार क्वेश्चंस में भी इसी तरह से कैलकुलेटेड फॉर्म में रखी जाती है ताकि आपको दिक्कत ना हो। बहुत बार ऐसा होता है कि आपको कैलकुलेटेड फॉर्म में ऐसे रख दिया जाता है ताकि आपको परेशान होने की कोई जरूरत ना पड़े। नेक्स्ट थर्टी नंबर, ये बड़ा आसान सा क्वेश्चन है। डेल्टा एच जो है वो पूछा है कि बताया हुआ है कि पॉजिटिव है और एक स्टेप में रिएक्शन कंप्लीट हो रही है, तो एक स्टेप में रिएक्शन कंप्लीट ये तो खोटा हो ही जाएगा, इसका डेल्टा एच जीरो इसलिए खोटा हो जाएगा, इसमें फाइनल प्रोडक्ट की एनर्जी कम होगी तो एनर्जी एक्चुअली रिलीज हुई है तो एक्सोथर्मिक ऊष्माक्षेपी हो गया, तो इसमें आंसर क्या आ जाएगा डेल्टा एच पॉजिटिव का ये एकमात्र एग्जाम्पल है सेकंड। वन थर्टी वन पे चलते हैं। रिएक्शन ए से बी प्लस सी दे रखा है और रेट का ये एक्सप्रेशन दे रखा है, और यदि इनिशियल प्रेशर है तो ये बड़ा सिंपल से टाइप का क्वेश्चन है। जो फर्स्ट ऑर्डर है वो आप अप्लाई जब भी करते हो, बड़ा सिंपल से चर्चा है कि जब फर्स्ट ऑर्डर आप अप्लाई करते हो तो हो सकता है फर्स्ट ऑर्डर किसी पर्टिकुलर एक कंपोनेंट एक रिएक्टेंट पे लगा रहे हो, तो फर्स्ट ऑर्डर यदि वो रिएक्टेंट फॉलो कर रहा है तो यदि वो फर्स्ट ऑर्डर से डिकम्पोज हो रहा है तो इसका प्रोडक्ट जो बनेगा वो फर्स्ट ऑर्डर से बनेगा। तो प्रोडक्ट और रिएक्टेंट और चेंजेस वो ओवरऑल किससे हो रहे हैं, फर्स्ट ऑर्डर से हो रहे हैं। और आप चाहो तो किसी भी पर्टिकुलर रिएक्टेंट पे लगाओ फर्स्ट ऑर्डर की इक्वेशन या फिर किसी प्रोडक्ट पे लगाओ तब भी कोई दिक्कत नहीं। ओके डियर, मैं वही काम कर रहा हूँ, इनिशियल प्रेशर पी है जो कि अपने को 100 दे रखा है, P माइनस एक्स पर्टिकुलर जो भी टाइम है 10 मिनट पे, तो यहाँ पर एक्स और ये एक्स आ जाएगा, ठीक है। तो मैं इस P को क्या मानता हूँ, 100 मान लेते हैं, तो ये भी कितना हो जाएगा 100, ये हो गया 100। ओके डियर, अब 10 मिनट पे टोटल प्रेशर कितना दे रखा है 120, तो लिख देते हैं इसको 120, तो ये कितना हो जाएगा 10 सॉरी 100 माइनस एक्स, ये इसका प्रेशर आ गया, ओके, प्लस एक्स और प्लस एक्स, इन दोनों का प्रेशर वो कितना आ जाना चाहिए 120 आ जाना चाहिए। तो एक्स एक्स कैंसिल हो गया, तो एक्स की वैल्यू यहाँ से कितनी आ जाएगी 20, तो एक्स की वैल्यू 20 आ गई, तो यहाँ पुट कर देता हूँ, तो 100 माइनस ट्वेंटी तो कितना 80 बच गया, और ये कितना 20 बन गया, और ये कितना 20 बन गया। अब मैं जो फर्स्ट ऑर्डर की इक्वेशन है केवल ए पे अप्लाई कर रहा हूँ, केवल ए पे। तो ए पे कब स्टार्ट कर रहा हूँ, एक तो जब इनिशियल प्रेशर था और एक T is to ten time पे था, तो अपने पता है K T is to two point three zero three log P naught, उसका जो इनिशियल था, पी टी उसका टी टाइम पर जो प्रेशर था, तो टी जो है टेन दे ही रखा है, कोई दिक्कत है नहीं। तो अपन को के तो निकालना है रेट कांस्टेंट, तो के कितना आ जाएगा one by ten two point three zero three log, ये कितना आ जाएगा, इनिशियल इसका कितना था हंड्रेड और फाइनल कितना हो चुका है एट्टी। कि उस ए पे मैं इक्वेशन अप्लाई कर रहा हूँ तो आंसर कौन सा सही बैठेगा, थर्ड। चलते आगे वन थर्टी टू पे, कौन सा एड्जॉर्प्शन के लिए सही नहीं है, कौन सी कंडीशन उसके लिए फेवरेबल नहीं है। तो सीधी सी बात है, हाई प्रेशर ठीक है, अच्छी बात है, प्रेशर बढ़ाओगे तो ठीक है। डेल्टा एच ऋणात्मक इन जनरल अपन बोलते हैं भौतिक अधिशोषण एनर्जी एक्चुअली रिलीज ही होती है और वो रिलीज्ड एनर्जी बॉन्ड फॉर्मेशन को रिप्रेजेंट करता है। अधिशोष्य जो एड्जॉर्बेंट है, एड्जॉर्बेट जो है उसका क्रिटिकल टेम्परेचर हाई होना, एक्चुअली जिसका क्रिटिकल टेम्परेचर हाई होता है ना उसमें अट्रैक्शन फोर्स उतने ही अच्छे लगते हैं, जिसमें अट्रैक्शन फोर्स जितने अच्छे होते हैं उसका एड्जॉर्प्शन भी ज्यादा होता है। और लास्ट है हाई टेम्परेचर, तो गड़बड़ है, टेम्परेचर ज्यादा करोगे तो फिजिकल एड्जॉर्प्शन क्या होगा, उसके इनफेवरेबल कंडीशन हो जाएगी, वो जो जुड़ा हुआ है वो भी निकल के हटने लग जाएगा, ठीक है डियर। तो इसमें क्या हो जाएगा, हाई टेम्परेचर में गड़बड़ है तो इसमें नहीं हो पाएगा इतने अच्छे से एड्जॉर्प्शन। ओके डियर, चलो नेक्स्ट वन थर्टी थ्री, कौन सा एड एब्जॉर्प्शन का एग्जांपल है, कौन सा अवशोषण का है। तो अपन जितने भी डेसिकेटर या डीलिक्विसेंट जो काम में लेते हैं, डेसिकेटर बोलना चाहिए जो मॉइस्चर को एब्जॉर्ब करते हैं, तो सी एस सी एल टू वगैरह, कैल्शियम क्लोराइड वगैरह काम में लेते हैं, बड़ा सिंपल सा एस ब्लॉक में आता है काम में। और इसी में भी अपन जो सरफेस उसमें भी ये देखते हैं, चौक जो होती है वो एब्जॉर्ब करती है बेसिकली पानी को। नेक्स्ट बात करते हैं वन थर्टी फोर, फ्रेंडलिक को कर्व है, उसमें आपको बड़ा सिंपल सा तरीका है और ये बहुत मतलब काम में आई हुई इक्वेशन अपने एक्स बाई एम जो जितना मास एब्जॉर्ब एड्जॉर्ब हुआ है और कितने पे एड्जॉर्ब हुआ है वो प्रोपोर्शनल होता है पी की पावर वन बाई एन के। ओके डियर, अब इसमें कुछ नहीं बचा, दोनों साइड लॉग लेना है अपने को, log x by m Is equals to यहाँ पर जैसी प्रोपोर्शनलिटी हटेगी तो कांस्टेंट आएगा के और मल्टीप्लाई पी की power one by N. Okay dear, तो मैं इसको कंसिडर करते हुए काम कर रहा हूँ। One by N log P जो आएगा प्लस लॉग के। मैंने इसको क्या किया, लॉग ले भी लिया, ओपन भी कर लिया और पावर भी बाहर लेके आ गया। तो एक्स बाई एम लॉग का एक्स बाई एम और लॉग पी में एक स्ट्रेट लाइन है और स्लोप पॉजिटिव है, तो ये कर्व नहीं आएगा, कर्व नहीं आएगा। स्लोप जो है इसमें पॉजिटिव, इसमें पॉजिटिव, लेकिन इस ग्राफ में अपने को पता है कुछ इंटरसेप्ट की वैल्यू है जबकि इसमें नहीं, जबकि इंटरसेप्ट आ रहा है इसमें, तो आंसर क्या आ जाएगा थर्ड। तो बड़ा सिंपल सा जो इक्वेशन उससे काम किया है। 135 एंजाइम जो है, अब एंजाइम की खास बात बहुत ही स्पेसिफिक नेचर के होते हैं और हाईली स्पेसिफिक नेचर होने के कारण एक स्पेसिफिक टेम्परेचर, पीएच वगैरह पे काम करते हैं। तो एंजाइम मैं दोनों पढ़ता हूँ, विशिष्ट जैव उत्प्रेरक है जो सामान्य से अधिक ताप पर कार्य करते हैं। नहीं, वो एक सामान्य से अधिक ताप पे काम नहीं करते, अपने बॉडी में जो एंजाइम्स होते हैं पर्टिकुलर फिक्स टेम्परेचर पर काम करते हैं। एंजाइम सामान्य विषमांगी उत्प्रेरक होते हैं जो अभिक्रिया की दर को कम करते हैं। नहीं, अभिक्रिया को तो बहुत ज्यादा हजार गुना फास्ट कर देते हैं एक नॉर्मल उत्प्रेरक से, तो ठीक है, गलत है। एंजाइम निम्न अणुभार के जैव नहीं, उसका मॉलिक्यूलर वेट काफी प्रोटीन्स वगैरह जैसे मॉलिक्यूलर वेट ज्यादा रखते हैं, इसका वेट ज्यादा ही होता है, वो बात है। एंजाइम विशेष जैव उत्प्रेरक जो विशिष्ट या जो प्रकृति में अति विशिष्ट होते हैं, मतलब एंजाइम एक ऐसे आ, बोल सकते हैं बायोलॉजिकल कैटलिस्ट है जो कि बहुत ज़्यादा स्पेसिफिक नेचर के होते हैं। मैंने कहा था इनके लिए हर चीज़ स्पेसिफिक टेम्परेचर, पीएच वगैरह बहुत स्पेसिफिक चाहिए, जिसमें वो बहुत अच्छा काम करते हैं। ठीक है, नेक्स्ट है 136 दूसरे पार्ट पे आ गए जिनमें से अपने को कुछ सिलेक्टेड क्वेश्चन ही करने हैं और वो मैं आपके सामने के करके रख रहा हूँ। क्लियर, तो 136 है। तो KBr कौन सा दोष रिप्रेजेंट करता है अपन सबको पता है, NaCl हो गया, KBr हो गया, ये सारे एक जैसे जो शॉटकी डिफेक्ट प्रेजेंट करता है, जबकि जो AgCl है, AgBr है, AgI है, ये फ्रेंकल टाइप के डिफेक्ट NCERT की सिंपल सी लाइन है। ओके डियर, जिसमें याद होना चाहिए AgBr दोनों टाइप के शो करता है। नेक्स्ट 137 कौन सा ऐसा है जो फेरी मैग्नेटिक है, फेरी चुंबकत्व है, तो उसमें क्या है कि नेट कैंसिल आउट नहीं होना चाहिए, कुछ बच जाना चाहिए। नेट जो डोमेन्स बनती है वो कैंसिल, ये डोमेन्स की डायरेक्शन दिखा रखी है ना, तो सारी ये तो फेरो मैग्नेटिक में आ जाता है, सब सारे एक डायरेक्शन में है, ये भी फेरो का डायग्राम है, लेकिन इसमें सब क्या है कैंसिल कर चुके हैं, इसलिए ये सारे गलत। इसमें देखो दो डाउनवर्ड दो अपवर्ड, लेकिन एक बच गया तो अल्टीमेटली फेरी में आ जाएगा। ओके डियर, ये भी आजकल मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज स्टूडेंट की पूछी जा रही है काफी टाइम से, तो ये पता होना चाहिए। 138 किसका वेपर प्रेशर सबसे कम होगा, तो सीधी सी बात है जिसमें जितना ज्यादा नॉन वोलेटाइल मिला हुआ होगा उसमें वेपर प्रेशर उतना ही कम हो चुका होगा। आपको ये देखना है कि आयंस जो है नॉन वोलेटाइल के जो आयंस है, जो मॉलिक्यूल्स है, किसमें ज्यादा रखे हैं, तो आई की वैल्यू पे डिपेंड करेगा कि कंसंट्रेशन सबकी ज्यादा सेम दे दी है। तो आई की वैल्यू इसमें कितनी आ गई, आई की वैल्यू इसमें तीन है, इसमें आई की वैल्यू वन है, इसमें आई की वैल्यू थ्री है, इसमें आई की वैल्यू फोर है। कैसे पता चला? ये तीन आयन देगा, बी ए प्लस दो सी एल, ये एक ही आयन देगा, ये दो, एक एन ए प्लस दो देगा और एक S O four minus two, तो टोटल तीन हो गए। और ये तीन तो सोडियम आयन देगा, एक फॉस्फेट देगा, तो टोटल चार आयन देगा। इसका मतलब इसमें सबसे ज्यादा कंसंट्रेशन है आयंस को इंक्लूड करते हुए, तो इस वजह से इसका वेपर प्रेशर भी बेचारे का बहुत ज्यादा डिक्रीज हो गया। ओके क्लियर, चलो नेक्स्ट 139, जो फ्रीजिंग पॉइंट है विलयन के हिमांक के सही क्रम में, घटते हुए क्रम में है ना, जो फ्रीजिंग पॉइंट है, डिक्रीजिंग फ्रीजिंग पॉइंट, आपको मैंने बताया था कि डेल्टा टी एफ जो होता है जितना ज्यादा होगा उसका फ्रीजिंग पॉइंट जो है टी एफ डैश उतना कम होगा। ये चर्चा पहले भी कर चुके हैं, फिर से बता रहा हूं मैं ये। तो आपको और डेल्टा टी एफ जिसमें ज्यादा हो I am के एफ से पता चलेगा। यहाँ पर कंसंट्रेशन भी अलग है और एम की वैल्यू, जैसे पहले बात करता हूँ के सी एल, एन ए टू एस और बी ए सी एल टू, अपने को तीन जने दे रखे हैं। एक तो बी ए सी एल टू को दे रखा है point two M B A C L two, next है point two M K C L, पहले वाले ऑप्शन से देख रहा हूँ, और नेक्स्ट है point one M N A two S O four. I M की वैल्यू लिखता हूँ, आई इंटू एम की वैल्यू देख रहा हूँ क्योंकि आई के मल्टीप्लाई, इसमें आई का वैल्यू कितना हो गया, दो तो आयन आ जाएगा क्लोरीन का, एक आयन बी ए का, तो टोटल आई का value three, three into point two, तो पॉइंट सिक्स आ जाएगा। इसमें दो आयन है और पॉइंट टू से मल्टीप्लाई हो जाएगा तो पॉइंट फोर आ जाएगा। इसमें तीन आयन लेकिन पॉइंट वन से मल्टीप्लाई होगा तो यहाँ पर पॉइंट तीन आ जाएगा। तो जिसका जितना ज़्यादा डेल्टा टी एफ मतलब I am जितना ज़्यादा, उसका फ्रीजिंग पॉइंट उतना ही क्या हो जाएगा, कम। तो सबसे कम B A C L two होगा, तो सबसे कम B A C L two इन दोनों में है, और सबसे ज़्यादा किसका हो जाएगा, N A two S O four का, तो ये थर्ड इसका आंसर हो जाएगा। ओके डियर, सबसे कम ज़्यादा इंटरमीडिएट कौन हो जाएगा, के सी एल। नेक्स्ट है वन थर्टी, नाइन के बाद वन फोर्टी। प्रेशर कुकर में खाना पकने में कम समय लगता है क्योंकि बॉइलिंग पॉइंट आपको पता हो, बड़ा कॉमन बात है ये, हिल स्टेशन पर खाना लेट पकता है और कुकर में जल्दी पकता है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि जो प्रेशर कुकर होता है उसमें बेसिकली जो अंदर जो एक्सटर्नल प्रेशर एयर का जो होता है वो बढ़ने लगता है, इस वजह से बॉइलिंग पॉइंट बढ़ जाता है। हो सकता है कि हंड्रेड पे जो पानी बॉयल हो रहा था उसका बॉइलिंग पॉइंट था, क्वथनांक बिंदु था, अब हो सकता है कि क्या पता इस तरह से एडजस्टमेंट हुआ एक सौ दस हो गया हो। तो जो चीज सौ या उससे पहले पर रही थी अब वो कहीं ना कहीं हीटअप हो जाती है एक सौ नौ डिग्री तक, एक सौ दस डिग्री तक अपने बॉइलिंग पॉइंट बढ़ाने की वजह से लिक्विड का टेम्परेचर अब सौ से ज्यादा जा सकता है। तो जब सौ से ज्यादा जा सकता है तो इसका मतलब क्या हुआ, वहां पर वो इजीली क्या हो जाएगी, पक जाएगी। और यदि हिल स्टेशन में जाओ तो एक्सटर्नल प्रेशर कम हो जाता है, और अपने को पता है कि एक्सटर्नल प्रेशर यदि कम होता है तो बॉइलिंग पॉइंट भी क्या हो जाता है, कम हो जाता है। तो हो सकता है कोई हिल स्टेशन पर अपन गए, वहां पर बॉइलिंग पॉइंट जो है वो अस्सी डिग्री हो गया होगा, तो इसका मतलब अस्सी डिग्री तक ही लिक्विड रहेगा, तो उसको अस्सी डिग्री मैक्सिमम टेम्परेचर लिक्विड का हो सकता है, जहाँ बॉइलिंग पॉइंट अस्सी डिग्री की पानी का आ गया हो, तो इसका मतलब वहां खाना पकाने में जोर आएगा क्योंकि उसमें अस्सी डिग्री मैक्सिमम जा सकता है। तो जो सौ डिग्री तक पहुंचता फिर भी जल्दी पक जाता है। आगे भी समझ में।
जहां प्रेशर ज़्यादा वहां बॉइलिंग पॉइंट ज़्यादा, तो वहां पकेगा आसानी से, जहां प्रेशर कम वहां बॉइलिंग पॉइंट कम, पकेगा मुश्किल से। ओके डियर, तो ठीक है, ये एक्सप्लेन कर भी रहा है कि क्वथनांक बढ़ जाता है। नेक्स्ट है 141, ये नॉर्मल सी एक रिएक्शन दे रखी है और आपको रिलेट करना है इनको आपस में, तो बड़ा सिंपल सा है। ज़्यादातर आप रिलेशन देखो बी आर टू और बी आर माइनस में दे रखा है, ये रहा बी आर माइनस, ये रहा बी आर टू, तो क्या हो जाएगा रेट के एक्सप्रेशन इन दोनों की हेल्प से लिखे तो माइनस का D of B R minus upon five D T और इक्वल्स टू आ जाएगा प्लस का D of B R two upon three D T. अब इन दोनों को अपन इक्वेट कर देते हैं, जिसमें मैचिंग बैठेगी वो अपना आंसर हो जाएगा। तो D of B R two, D of B R two, D of B R two equal में ये कर रखा है, तो D of B R two अपन रख देते हैं, D of B R two सब ऑप्शन इसी तरह से काम कर रखा है, upon D T is goes to minus का ये थ्री ऊपर आ जाएगा, अपॉन फाइव नीचे आ जाएगा, और इसका मतलब D B R upon D T, three minus का three by five, fourth option अपना बैठ रहा है। नेक्स्ट है वन फोर्टी वन, एक रिएक्शन दे रखी है और इसमें डेल्टा एच, आप सबको पता है कि डेल्टा एच बेसिकली क्या होता है, एंथैल्पी जो होती है वही तो है, energy of product minus energy of reactant, इसी को अपन डेल्टा एच थर्मोडायनेमिक्स में पढ़ते हैं और हर जगह इक्विलिब्रियम वगैरह हम काम लेते हैं। ये डेल्टा एच को रिप्रेजेंट करता है एक्स की वैल्यू, तो अपना आंसर आ जाएगा एक्स। वन फोर्टी थ्री, ये बोला जा रहा है कि ए और बी में ये रिलेशन दे रखा है, सिंपल सा जो रेट है वो K A to the power तो एन है और बी टू दी पावर क्या है, एम है। अब सिंपल सी कहानी की यदि ए और बी में चेंज करते हो, यदि ए में चेंज करो तो पावर्स में एन की पावर में चेंज होगा और बी को चेंज कर दो पावर एम में चेंज होगा। तो क्या किया, ए की कंसेंट्रेशन तो टू टाइम कर दी, तो टू ए कर दिया, एन हो गया, और बी को इन्होंने बोला हाफ कर दिया, तो ये एम पावर में चला जाएगा। तो अल्टीमेटली जो आएगा कांस्टेंट वैसे ही पड़ा है, तो अल्टीमेटली क्या हो जाएगा K A to the power N वैसे ही रहा, B to the power M वैसे ही रहा, यहां से टू की पावर एन बाहर आया होगा और यहां पर वन बाई टू की पावर एम बाहर आया होगा, और अल्टीमेटली इसको मैं क्या लिख सकता हूं, K A to the power N B to the power M और टू की पावर एन माइनस एम, क्योंकि दोनों की सेम बेस है तो पावर अपन ऐड या सब्ट्रैक्ट जैसा भी कर सकते हैं, तो आंसर आ जाएगा फोर्थ। नेक्स्ट चलते हैं वन फोर्टी थ्री में गैल्वेनिक सेल जो है उसके बारे में चर्चा कर रखी है, कौन सा गलत है, रॉन्ग स्टेटमेंट, इन सब चीजों को ध्यान दिया करो, उसको मार्क कर लिया करो पेपर में ताकि गलती ना हो। कैथोड धनात्मक, अब हुआ किसमें, गैल्वेनिक सेल में, मेरे को याद रहता है L O A N, left में एनोड, लेफ्ट में ऑक्सीडेशन, एनोड और इस पर नेगेटिव चार्ज। आगे बात समझ में। तो कैथोड पर, इसका उल्टा कैथोड के लिए हो जाएगा, कैथोड पर धनात्मक नहीं, कैथोड पर क्या हो जाएगा, मैं लिख देता हूं, लेफ्ट में ये ट्रिक है, ऑक्सीडेशन होता है, और वो एनोड होता है और इसमें नेगेटिव चार्ज होता है, ठीक है। तो इसका रिवर्स हो जाएगा राइट में रिडक्शन होगा और कैथोड होगा और उस पर पॉजिटिव चार्ज होगा। ओके डियर, तो देख लो कैथोड पर धनात्मक आवेश, कैथोड पॉजिटिव चार्ज होता है, कैथोड पॉजिटिव चार्ज है, सही बात है। कैथोड ऋणात्मक, तो ये ऑब्वियस सी बात है गलत हो जाएगा। बाह्य परिपथ में इलेक्ट्रॉन कैथोड से एनोड फ्लो होता है तो एनोड जो है ऑक्सीडाइज होता है, और जैसे एनोड ऑक्सीडाइज होता है तो अपने इलेक्ट्रॉन भेजता है कैथोड की तरफ, ऑक्सीडाइज होकर अपने इलेक्ट्रॉन रिलीज करता है। तो इलेक्ट्रॉन का फ्लो क्या से हो गया, एनोड से कैथोड की तरफ। तो ये क्या बोल रहा है कि जो आउटर सर्किट है, जो outer circuit electron flow from cathode to anode, नहीं, इलेक्ट्रॉन्स का जो फ्लो है वो एनोड से कैथोड होता है, ये भी गलत स्टेटमेंट हो गया। और लास्ट है कैथोड पर अपचयन होता है, बिल्कुल सही, कैथोड पर रिडक्शन होता है, इसमें कोई दिक्कत ही नहीं है। तो गलत वाला सेकंड और थर्ड, सेकंड और थर्ड में अपना आंसर आ गया सेकंड, 144 का सेकंड। देखो ये ट्रिक्स मैं आपको हर किसी की बता रहा हूँ, मुझे ऐसे याद रहता है, आप भी ऐसे याद रखो। ओके डियर, नेक्स्ट है 145, अच्छा क्वेश्चन है। इसमें ई नोट जो होता है, ई नोट जो होता है वो एक तरह से इंटेंसिव प्रॉपर्टी होती है, इसको अपन गहन गुण बोलते हैं, मात्रा पे निर्भर नहीं करता। तो यदि रिएक्शन की स्टोइकियोमेट्री या मोल्स में कुछ चेंज करोगे तो ई चेंज नहीं होने वाला। तो 2.8 का मेंटेन रहेगा, 2.8, तो आंसर फर्स्ट आ जाएगा। नेक्स्ट 146, इस बार कॉपर धातु का चम्मच को फेरस, अब कॉपर जो है उसका चम्मच काम में लिया जा रहा है, ये ले इसका चम्मच, चम्मच अच्छा नहीं बना, ठीक है जैसा भी है। और ये कॉपर का हो गया, और ये कितना है एफ ई, फेरस बोला था, ferrous sulphate F E plus two हो गया। ध्यान रखना, मोर रिएक्टिव का एलिमेंटल फॉर्म, मोर रिएक्टिव का elemental form, more reactive metal का एलिमेंटल फॉर्म तात्विक रूप जो है वो लेस रिएक्टिव आयन से कांटेक्ट में आते ही दिक्कत हो जाएगी। दिक्कत मतलब वो रेडॉक्स हो जाएगी वहां स्पॉन्टेनियस, क्योंकि मोर रिएक्टिव उसकी जगह ले लेगा आयंस की जगह। जबकि कॉपर जो है वो लेस रिएक्टिव है तो कोई दिक्कत नहीं इस आयन के यदि कॉन्टेक्ट में आता तो कोई दिक्कत नहीं, कोई रिएक्शन नहीं होगी, मस्त रहो, ठीक है। मोर रिएक्टिव तो दिक्कत हो जाती है, ये कॉपर के सॉल्यूशन को आयरन से हिलाते तो दिक्कत आ जाती है, ठीक है। नेक्स्ट है 147, साबुन की धावन प्रक्रिया का कारण होता है, बड़ा सिंपल सा है, मिसेल्स बनते हैं, और जो साबुन के अंदर मिसेल्स के दो हिस्से होते हैं, जो मिसेल्स बनते हैं उसमें साबुन में जो सोडियम स्टीयरेट पोमेडेट उसमें दो हिस्से होते हैं, एक तो पानी के स्नेह करता है लायोफिलिक और लायोफोबिक, तो लायोफिलिक जो पानी को स्नेह करता है, दूसरा हिस्सा ऑर्गेनिक वाला हिस्सा होता है, इसमें सी सेवनटीन एस थर्टी कार्बन होते हैं, वो उस जो अपने मेल जो होता है वो एक्चुअली ग्रीस टाइप का जो ऑयली पार्टिकल उसमें डिजोल्व हो जाता है, और इस वजह से उसको कपड़े से गंदगी को रिमूव करता है। तो मैं क्या बोलूंगा, साबुन का जो मैं इससे पढ़ता हूँ, non polar tail soap molecule dissolve in जो गैस है, इसका मतलब क्या है कि जो आ, साबुन का जो अणु है वो अध्रुवीय पुच्छ सिरा ग्रीस के आ, धूल के कण में घुलता है। तो ये मैंने चर्चा की थी। ये जो हिस्सा है, जैसे इसमें कार्बनिक हिस्सा आता है, फिर सी डब्ल्यू माइनस, ये वाला जो नॉन पोलर हिस्सा होता है इसको लायोफोबिक बोलते हैं, वो किसमें जो अपने गंदगी होता है उसके अंदर डिजोल्व हो जाता है और इसको खींच के पानी के साथ अलग कर देता है। सो फर्स्ट ही आना चाहिए, ठीक है डियर। नेक्स्ट बात करते हैं 148 के लिए। 148 सिंपल सा सरफेस का क्वेश्चन है। इस टाइप के मैचिंग में आपकी कोई भी एक दो मैचिंग सही हो जाए ना, जिसका आपको बिल्कुल कॉन्फिडेंस है, उससे बहुत काम आसानी से होता है। जैसे मेरे को मिल्क है, मिल्क में लिक्विड लिक्विड होता है, कॉन्फिडेंस है, बात खत्म। अब इसमें थर्ड के अंदर एक कहाँ कहाँ मैच है, इन दोनों में मैच है, चल आगे चल। जो पेंट्स होते हैं वो एक्चुअली सॉलिड पार्टिकल्स उस लिक्विड में डिस्पर्स रहते हैं, तो इसमें क्या हो जाएगा, जो सॉलिड पार्टिकल इसके अंदर होने चाहिए, तो इसमें कौन सा हो जाएगा, फोर्थ में बी, तो आंसर क्या आ जाएगा फोर्थ, वैसे ही पता चल गया। और देख सकते हैं जो बटर होता है, अब चाहो तो बहुत ईजी कर सकते हैं। बटर में क्या होता है बेसिकली, जो सॉलिड के अंदर जो लिक्विड होता है, हालांकि इसमें दोनों रखे जाते हैं, लिक्विड लिक्विड का भी रखा जाता है और लिक्विड का सॉलिड में भी रखा जाता है। ऐसा इसलिए उसका टेम्परेचर एक्चुअली डिपेंडेंसी, वो थोड़ा कम टेम्परेचर सॉलिडिफाई फॉर्म में रहता है बटर, और ये टेम्परेचर ज़्यादा कर रखा है आपने तो मेल्टेड फॉर्म में अजीब सा सेमी सॉलिड टाइप का होता है, तो ये थोड़ा सा रहता है दिक्कत, लेकिन इसमें तो अपने कोई दिक्कत आएगी नहीं, बिल्कुल साफ मैच कर रहा है। और जो पामिक जो स्टोन जिसका अपन मेल वेल साफ करते हैं, वो उसमें क्या होता है, गैस बबल्स दाने बड़े रहते हैं उस सॉलिड के अंदर, वो गैस जो होती है उस गैस की वजह से तो बबल्स बनते हैं एक्चुअली, तो सॉलिड के अंदर गैस का इसका एग्जाम्पल हो जाएगा। तो फोर्थ आंसर। 149 की बात करो तो AgNO3 Ki के साथ एक नेगेटिव चार्ज सोल बनाया, तो ये तभी पॉसिबल है जब आप AgNO3 में पहले AgI को लेके आओ। तो AgI जो होता है ना, AgI का प्रेसिपिटेट, ये पेप्टाइजेशन का एग्जाम्पल मान सकते हो, वो यदि Ki के साथ जाए तो ये I minus और ये I minus common हो जाएगा और इससे नेगेटिव चार्ज सोल बन जाएगा। तो AgI बनेगा कैसे, जब आपको बनाना है AgI तभी पॉसिबल है जब AgNO3 के साथ आप Ki जब मिला रहे हो तो इसमें नो डाउट AgI का प्रेसिपिटेट बनेगा, लेकिन कुछ Ki तो AgI का प्रेसिपिटेट बनाने में काम में आ जाएगा, लेकिन आपको Ki और भी चाहिए जो कि इस AgI को बाहर से घेरने का काम करें। Ki कैसे घेरेगा, उसका I minus घेरना स्टार्ट करेगा, तो इसमें कोई संशय नहीं है आपको Ki जो है वो ज्यादा अमाउंट में चाहिए ही होगा। ओके डियर, तो इसमें क्या आ जाएगा 149 में Ki ज्यादा अमाउंट में आपको मिलाना पड़ेगा। नेक्स्ट 150, 50 ml जब अपन मिला रहे हैं उसको कोएगुलेट करने के लिए, तो उसमें पॉइंट जीरो फाइव मिलीग्राम अपने को चाहिए। तो बेसिकली ये जो डेफिनेशन है गोल्ड नंबर की, वो डिफाइन होता है टेन एम एल के अंदर। किसके अंदर डिफाइन करते हैं? टेन एम एल के अंदर जो मिलीग्राम अमाउंट मिलाया जाता है ताकि उससे कोई रिलेट ना हो, तो उस अमाउंट को अपन क्या बोलते हैं, वो टेन परसेंट NaCl वाले से, ठीक है, उसको अपन एक एम एल NaCl वाले से, ठीक है, तो उसको अपन क्या बोलते हैं, उस मिलीग्राम में अमाउंट को अपन क्या बोलते हैं, गोल्ड नंबर। बेसिकली अपन जब प्रोटेक्ट करना चाहते हैं तो लायोफिलिक में मिलाना ही पड़ेगा, उसका अमाउंट कितना है वो डिपेंड करता है कि कितने एम एल में। तो अपन ने फिक्स कर दिया है कि लायोफिलिक जो है स्टैंडर्ड गोल्ड सोल के दस एम एल में मिलाना होता है, कितने, दस एम एल में। तो फिफ्टी में पॉइंट जीरो फाइव चाहिए ना, तो दस एम एल में कितना चाहिए, डिवाइड बाई फाइव कर दें, दस एम एल के लिए इसको चाहिए zero point zero one milligram. Okay dear, तो इसका मतलब इसका आंसर ये गोल्ड नंबर का काम करेगा, थर्ड आंसर हो जाएगा। देखो मैंने तुम्हारे सामने या आप लोगों के सामने हर तरह की कंसेप्चुअल चीज़ रखी है, कोई भी आपकी गलती होती है तो वो बताया है, कोई ट्रिक्स है तो वो आपके सामने रखी है। तो आपसे रिक्वेस्ट है गलतियाँ यहाँ कर लो, जो ट्रिक्स सिखाई जा रही है उनको लिखो और इनको एग्जाम में अप्लाई करो, ठीक है डियर। हर क्वेश्चन बहुत अच्छे से CLC आपके सामने रख रही है, बहुत ईजी वे में, और हर एनसीईआरटी के रिलेटेड क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ रहा है। गलतियाँ कर लो यहाँ, लेकिन वहाँ गलती नहीं होनी चाहिए, फिर से इसी बात को दोहरा रहा हूँ, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ अच्छा हुआ होगा, सॉल्यूशन बहुत अच्छा हुआ होगा। Thank you so much.